श्रीमद् भागवतम के दूसरे स्कंद के प्रथम अध्याय के ग्यारहवें श्लोक को देख रहे हैं और लिंक आप जानते ही हैं कि साधक हो चाहे सिद्ध हो, उसके लिए सर्वश्रेष्ठ साध, साधना है भगवान के नाम रूप गुण लीला आदि का कीर्तन, उसमें भी सर्वश्रेष्ठ है भगवान के नामों का कीर्तन करना। ये आपने कल चक्रवर्ती पाद की टीका देखी थी, आज हम लोग प्रभुपाद जी की टीका को पढ़ेंगे। तो इसके पहले हम श्लोक को एक बार गाएँगे, मेरे पीछे बोलिए, एक ही बार आवृत्ति करेंगे। मेरे पीछे कोई बोलने वाले हैं? हाँ। एतन्निर्विद्यमानाना
एतन्निर्विद्यमानानाम्
इच्छताम कुतो भयम्
ईक्षतामकुतो भयम्
योगिनां नृपनिर्णीतम्
योगिनां नृपनिर्णीतं
हरेर्नामानुकीर्तनम्
हरेर्नामानुकीर्तनम्।
एतं निर्विद्यमानाना
एतन्निर्विद्यमानानाम्
इच्छताम कुतो भयम्
ईक्षतामकुतो भयम्
योगिनां नृपनिर्णीतम्
योगिनां नृपनिर्णीतं
हरिर्नामानुकीर्तनम्। आंख बंद करके सब लोग मेरे साथ में बोलेगा, माइक छोड़ दीजिए दूसरा।
हरेर्नामानुकीर्तनम्।
एतन्निर्विद्यमानानामिच्छतामकुतो भयम् योगिनां नृपनिर्णीतं हरेर्नामानुकीर्तनम्। एतन्निर्विद्यमानानाम् इच्छताम कुतो भयम् योगिनां नृपनिर्णीतं हरिर्नामानुकीर्तनम। इसको समझाएंगे पांडे प्रभु। बोलिए, श्लोक को संस्कृत समझाइए, जितना समझ में आता है उतना बताइए। नहीं और कोई भक्त? रामकृष्ण प्रभु, उसके अलावा और कोई? कठिन लग रहा है। कौन कौन से शब्दों को समझ रहे हैं आप? डायरेक्ट समझ रहे हैं, बताइए। जितने निर्विद्यमाना मतलब
जो ना तो आत्मसंतुष्ट हैं और जो न जिनको कोई भौतिक इच्छा भी नहीं है,
हम्म, और वो भगवान को संतुष्ट करने में ही संतुष्ट है, उनको धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष चारों से कोई प्रयोजन नहीं है। ठीक है। इच्छताम
जो सभी प्रकार के भौतिक इच्छाओं के
इच्छुक हैं, सही है। योगी नाम
आत्मतुष्ट
आत्मज्ञान के द्वारा आत्मसंतुष्ट है। नृप
राजा
कौन सी राजा? राजा पक्ष।
परीक्षित महाराज,
एतत् निर्णीतम का अर्थ क्या हुआ?
ये निर्णीत है।
यह निर्णीत है, इसमें कोई संदेह और रिसर्च करने की जरूरत नहीं है। और निर्णीत का भी अर्थ समझ लेना चाहिए कि महान भक्तों के द्वारा निर्णीत है, पान वालों के द्वारा नहीं निर्णीत है।
पान वाले ये निर्णय कर सकते हैं भाई ये निर्णय हो गया बनारसी पान बहुत बढ़िया है। <laughs> ये निर्णय कर सकते हैं, लेकिन सर्वश्रेष्ठ साधन क्या है, इसका निर्णय नहीं कर सकता। ये कोई कह सकता है कि भाई बनारसी लस्सी बहुत अच्छी है या इधर बांके बिहारी की लस्सी, निर्णय कर लिया गया कि बांके बिहारी की लस्सी बहुत अच्छी है। तो ये तो ठीक है, ये लोग तो हलवाई निर्णय कर सकते हैं, लेकिन यहाँ निर्णीत का मतलब है जो साधक सर सिद्ध लोग हैं उनके द्वारा निर्णीत है कि भगवान का नाम का कीर्तन ही सर्वश्रेष्ठ है। इसी प्रकार का वाक्य नारद जी प्रथम अध्याय में, प्रथम स्कंद में बोल चुके हैं। मेरे नावा दृष्ट है, शब्द दृष्ट था, श्लोक भूल रहा हूं, मुख पे था, श्लोक भूल गया मैं। एतद ही आतुर चित्ता नाम, एतद ही आतुर चित्ता नाम मात्र स्पर्शेच्छयामहु हरिचर्यानुवर्णनम, ऐसे करके श्लोक है कि ये एतद ही निश्चित ही, नारद जी कह रहे हैं निश्चित ही यह है एतद ही आतुर चित्तानाम, जिनका चित्त अत्यंत अधिक आतुर है। किस चीज से? मात्रा स्पर्श क्षयामहु। तन्मात्रा समझते हैं इंद्रियों का विषय को तंत्र मात्रा कहते हैं। रूप रस गंध को बार बार स्पर्श करने की इच्छा से जिसका जिनका चित्त आतुर है। Don't have to raise your hands, we are all in that category including myself. इंद्रियों के भोगों को प्राप्त करने में जिन लोग की इच्छा को बार बार टच करने की इच्छा, आंख से रूप देखना, सूंघना, खाना, इस तरह से जो लगा पड़ा है, जिस कारण से, जिसके उस इस इच्छा के कारण उसका चित्त आतुर है। भव सिंधु प्लव दृष्ट, इस जगत को पार करने वाला दृष्ट है साधन क्या है? हरिचर्या अनुवर्णनम। ये देखा हुआ है, आजमाया गया। तो नारद जी ने तो पहले निर्णय दे दिया, अब शुकदेव गोस्वामी भी यही कह रहे हैं कि कोई व्यक्ति पूरी तरह से निर्विद्य है, उसे कुछ नहीं चाहिए, भौतिक भोग नहीं चाहिए, मोक्ष नहीं चाहिए, और भी कुछ नहीं चाहिए, केवल भगवान श्री कृष्ण का वो शुद्ध भक्त है, और दूसरा बहुत भौतिक इच्छाएं लिया हुआ है या आत्मसंतुष्ट, उन सभी के लिए साधक हो या सिद्ध हो, वह उसके लिए भगवान का नाम कीर्तन सर्वश्रेष्ठ है। हरि का नाम संकीर्तन सर्वश्रेष्ठ है। बड़ा स्पष्ट है कि और किसी देवता का नहीं, हरि का नाम का कीर्तन। जय वृंदा माता जी, अनुकीर्तन का क्या अर्थ समझे? देखिए घबराइए मत कि आप कहीं उत्तर नहीं दे पाएंगे। जो उत्तर जो उत्तर आपको समझ में है वो बताइए। अनुकीर्तन के दो अर्थ बताइए, क्या अर्थ है?
अनु मतलब निरंतर और पूर्व आचार्यों द्वारा।
ओके, यस, पूर्व आचार्यों के द्वारा जो हमको नाम दिया जाता है हरे कृष्ण मंत्र या जो भी प्रामाणिक मंत्र, उसका उच्चारण करना चाहिए, ठीक है। और अकुत भयम पे बात क्या हुई थी? वैसे तो ये क्विज के क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी भय,
समस्त संदेह और भय से मुक्त।
संदेह और भय से वही रहित होना का कि वही पता नहीं सिद्ध होंगे कि नहीं होंगे इत्यादि इत्यादि। ओके, ठीक है। अब हम लोग आगे प्रभुपाद जी के तात्पर्य को पढ़ेंगे। प्रभुपाद जी ने जीव गोस्वामी जी की टीका से और सारार्थ दर्शनी दोनों जगह से लिया है। उसके बाद प्रश्न उत्तर करेंगे। Is it too zoomed in और is it okay? नहीं, ओके, ठीक है।
इस लैम्प को बंद कर सकते हैं क्या? यहाँ नीचे से। बस, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट अनुवाद पर देख लेते हे राजन, महापुरुषों का अनुगमन करके भगवान के पवित्र नाम का निरंतर कीर्तन उन समस्त लोगों के लिए सफलता का निसंशय तथा निर्भीक मार्ग है जो समस्त भौतिक इच्छाओं से मुक्त हैं अथवा जो समस्त भौतिक भोगों के इच्छुक हैं और उन लोगों के लिए भी जो दिव्य ज्ञान के कारण आत्मतुष्ट हैं। एक चीज आपने नोटिस करी कि प्रभुपाद जी टीका का समाविश्रण अपने अनुवाद में कर लेते हैं। अनुगत के दोनों अर्थ ले लिए, अकुता भय के दोनों अर्थ ले लिए। हाँ, ठीक है कि नहीं? तो इस प्रकार से लेते हैं हम लोग। अब प्रभुपाद जी के तात्पर्य को देखते हैं। कहाँ गए? बहुत आगे निकल गया। तात्पर्य, पिछले श्लोक में मुकुंद के प्रति आसक्ति की नितांत आवश्यकता का प्रतिपादन हुआ। क्या श्लोक था? तदहम ए तदहम ते अभिधास्यामि महापौरुषिको भवान यस्य शृणु यस्य श्रद्धतामाशु स्यात् मुकुंदे मतिः सती। मैं आपको वही श्रीमद् भागवतम सुनाऊँगा, शुकदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज जो कह रहे हैं। क्यों? क्योंकि आप भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं, महापौरुषिक। और क्या होता है, उस श्रीमद् भागवतम में जो श्रद्धा रखता है उसका, उसकी मति सती हो जाती है, निश्चला अहेतु की मति हो जाती है भगवान मुकुंद में। ऐसे विभिन्न प्रकार के लोग हैं जो नाना प्रकार के कार्यों में सफलता प्राप्त करने के इच्छुक होते हैं। लिंक समझ में आ रहा है प्रभुपाद का? भाई श्रीमद् भागवत में श्रद्धा रख के क्या फल प्राप्त करने की इच्छा होना चाहिए? कि मति भगवान में लग जाए, वही सबसे बड़ा सफ-, सफलता है। पर जन्म लाभ पर पुंसाम अंते नारायण स्मृति, भगवान नारायण की स्मृति हो रही है, इससे बड़ा कोई लाभ है नहीं। लेकिन सभी लोग इस प्रकार की मति से युक्त नहीं होते, ना वो चाहते भी है कि हमारी मति भगवान में लग जाए, वह तो कुछ भौतिक भोग चाहते हैं। प्रभुपाद जी बता रहे, तो उनके लिए भी भगवान का नाम कीर्तन ही सर्वश्रेष्ठ साधन है। फॉलो, ठीक है। सामान्यतः ये लोग भौतिकतावादी हैं जो भौतिक तृप्ति का सर्वाधिक भोग करना चाहते हैं। अभी एक व्यक्ति को भक्ति कर रहे थे तो हमारे तनिष्क प्रभु पूछे क्या वह दिखते नहीं है? प्रभु जी बहुत भोग की इच्छा है। अरे तो भाई भोग की इच्छा है तो बता रहे ना सोल्यूशन क्या है, नाम उच्चारण करो। ध्रुव महाराज क्या किए? भगवान का नाम उच्चारण, भगवान की भक्ति ही तो किए। और क्या उनके बराबर भोग की इच्छा किसी को हो सकती कि ब्रह्मा जी से बड़ा पद चाहिए?
तो तो बहुत भौतिक लालसा से युक्त हैं, फिर भी भगवान को दिए और अपनी भक्ति भी प्रदान किए। उनके बाद आध्यात्मवादियों का नंबर आता है जिन्होंने भौतिक भोग की प्रकृति के विषय में पूर्ण ज्ञान प्राप्त कर लिया है और इस तरह वह जीवन की भ्रामक शैली से दूर रहते हैं। लेकिन ध्यान देना कि उसके बाद का मतलब ये नहीं कि उससे वो न्यून अवस्था में है। प्रभुपाद के लिए क्रम बोल रहे हैं, भौतिकतावादियों से नीचे आध्यात्मवादी नहीं है। देखिए, उनके बाद का अर्थ समझना चाहिए। प्राय लोग यहाँ पे भौतिकतावादी हैं जगत में, भोग चाहते हैं, और उनके बाद मतलब उनको छोड़ दिया जाए तो अब आध्यात्मवादियों का नंबर आ रहा है जो भौतिक भोग की प्रकृति के विषय में पूर्ण ज्ञान प्राप्त कर, कर लिया है उन्होंने, और इस तरह वह जीवन की भ्रामक शैली से दूर रहते हैं। क्या अर्थ है इसका? वह भोगों के स्वरूप को समझ गए हैं कि यह तो जलाने वाले हैं, ये हमको सुखी नहीं करेंगे। आप देखेंगे जो लोग भोगों के पीछे हैं, बस वो भोगों के पीछे ही रह जाते हैं। <laughs> समझ में आया? गॉट it? भोग के पीछे भागते रहते, भागते रहते, भागते रहते और वो सुख मिलता नहीं है। सुख आप जानते हैं किस प्रकार का होता है, वो मृग मरीचिका जैसा, पीछे भागते रहो और मिलता नहीं। या जितना प्रॉमिस्ड है उतना नहीं मिलता। कभी देखा एक डब्बा उसके अंदर दूसरा डब्बा, उसके अंदर दूसरा डब्बा, ऐसे करके करके करके। हमने एक योगा मैट मंगवाई थी, उसको इतना लंबा पैकिंग करके भेजा, ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल कोई शीशे की वस्तु है ना क्या है। अरे क्या हो गया, इतनी लंबी वस्तु तो मैंने कुछ ऑर्डर नहीं करी, तो क्या खोलते गए खोलते गए एक छोटा सा योगा मैट निकला। <laughs> ये क्या है? कभी आपने देखा इस प्रकार से खूब पैकिंग होती, ये ही माया की पैकिंग है। भगवान इसको गीता में कहते हैं सर्वान पार्थ मनोगतान। मैं कभी कभी सोच रहा था कि क्या गीता का एक भी श्लोक मैं जीवन में अप्लाई कर पाऊंगा, एक भी श्लोक। वेल, प्रसाद खाते हैं तो ठीक है, वो तो है ही, लेकिन ये श्लोक में बहुत बार मेरे मन में आता, सर्वान पार्थ मनोगतान। परम पूज्य दास नाम है क्या उनका? भक्ति स्वामी महाराज का पूर्व नाम क्या था? ब्रह्मचारी नाम देवामृत स्वामी। हाँ, तो देवामृत स्वामी बोल रहे थे मेंटल कॉन्कॉक्शन फैक्ट्री। <laughs> समझ में आया? मन की एक फैक्ट्री बनी है जिसमें उस तरह ये ये भोग इस तरह से करो तो बहुत अच्छा लगा। वो सेटिंग ही बनी, थोड़ा सेटिंग चेंज करो, ट्यूनिंग चेंज करो, इसको इस बार ऐसे खाओ, इस बार आहार ऐसा, इस बार मैथुन ऐसे, इस बार सो ऐसे। सुख उतना ही मिलता है, हर बार थोड़ा थोड़ा चेंज करके हम सोचते हैं कि it will be different now. तो इस माया के प्रलोभन से जो विरक्त हो चुके हैं, वो समझ गए हैं कि इस जगत में कुछ नहीं रखा है, इस जगत के भोगों से हम मैं सुखी नहीं हो रहा हूं। इसलिए कह रहे हैं भौतिक भोग की प्रकृति के विषय में, ये तो भोग हमको जलाने वाले हैं। जब इच्छा आई तब भी जलाते हैं, जब भोगते हैं तब भी जलाते हैं, और वो भोग लेते हैं तब भी जलाते हैं। तो उसमें अब वह अपरुचि नहीं रखते, निर्वेद्य हो गए, ठीक है।
लेकिन ये निर्वेदन मानाम की अर्थ नहीं है। निर्वेद का मतलब उनको उसमें रुचि नहीं है। हाँ, अनमनस्क हो गए, उनको इंटरेस्टेड नहीं है। न्यूनाधिक न्यूनाधिक वे आत्म साक्षात्कार द्वारा अपने आप में संतुष्ट रहते हैं। उनको भगवत भक्ति से भी प्रयोजन नहीं है, वो अपने में संतुष्ट हैं। तो ये आत्म साक्षात्कारी हुए, निर्विशेषवादी कह लीजिए, ब्रह्मज्ञानी इत्यादि। इनसे भी ऊपर भगवत भक्त हैं जो ना तो भौतिक जगत को भोगने की कामना करते हैं और ना इससे छुटकारा पाने की इच्छा करते हैं। वे भगवान श्री कृष्ण को तुष्ट करने में लगे रहते हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। प्रभुपाद जी को भगवत गीता में बताते हैं, बड़ा ही सोचने वाली बात है। एक भक्त ना तो इस शरीर में रहना चाहता है और ना इसको भोगना चाहता है। What does that mean? एक सच्चा भक्त ना तो इस शरीर को छोड़ना चाहता है और ना इसको भोगना चाहता है। देखिए, अगर हम इस शरीर को छोड़ करके भागना चाहते हैं तो ये मुक्ति काम नहीं हुआ। मुक्ति चाहता है और भोगना चाहता है तो भुक्ति काम ही। तो भगवान का भक्त जिस जिस शरीर को प्राप्त करके पार प्राप्त करता है, वो सोचता नहीं कि मैं मुक्त होऊँगा, वह भगवान से अपने प्रेम को बढ़ाना चाहता है। ये है सच्चे भक्त का लक्षण। बारंबार आप लोग यही प्रार्थना सुनते आए हैं कि नहीं? आपने सुना ना क्या नाम है उनका, परीक्षित महाराज भी कह रहे थे कि यदि मेरा जन्म हो तो भगवान में मेरी रति हो, भक्तों से मैत्री हो और सभी जीवों के प्रति सौहार्द हो। वो मुक्ति के लिए केवल इसलिए मुक्ति की प्रार्थना नहीं कर रहे कि शरीर में कष्ट है ना इत्यादि। Very subtle point to be understood. दूसरे शब्दों में भगवत भक्त अपने लिए कोई कामना नहीं करता, भोग की कामना अपने लिए है, ये समझ में आता है, ठीक है। और मोक्ष की कामना, ये कैच कर रहे हैं कि मोक्ष की कामना भी अपने लिए ही है। इन दोनों में ही भगवान कहीं नहीं है। Everybody is able to understand this on Zoom also. लोग ऐसे लग रहा है कि कौन सी पार्टी के, हाँ ऐसे ऐसे भी नहीं करते लोग, इतने आलसी हैं। ये इतना आसान बात नहीं है कैच करना। तो भोग की कामना करते हैं अपने लिए तो समझ आता है, मोक्ष की कामना भी अपने लिए कर रहे हैं। यस, भगवान को क्या संतुष्ट करेगा इस पर व्यक्ति विचार नहीं कर रहा है। ब्रह्म सायुज्य में मिल जाएगा, भगवान की सेवा कहाँ होगी बताइए। और वैकुंठ जाने की इच्छा भी इस बात से प्राधान्यतः प्रेरित हो सकती है कि जगत में दुख है।
It's like eternal swarga. These are very subtle points. ग्यारह पचपन देखिएगा, प्रभुपाद जी बताते हैं कि भगवान कृष्ण के चरणों की प्राप्ति करना भक्त का संगति, भगवान कृष्ण की संगति प्राप्त करना भक्त का, शुद्ध भक्त का सर्वोच्च लक्ष्य है। फिर आगे कहते हैं कि वह तो भगवत धाम जाना भी नहीं चाहता। तो क्या मतलब क्या है? मतलब है कि भगवत प्रेम उसका लक्ष्य है। वह भगवत धाम इसलिए नहीं जाना चाहता है कि जगत में दुख है। यद्यपि हम लोग और मैं भी, हम सब लोग ऐसी प्रीचिंग शुरुआत में करते हैं कि आप देखिए जगत में दुख है, लेकिन ये सच्ची भक्ति का मानदंड नहीं, एक प्रकार से भय से व्यक्ति भक्ति कर रहा है कि भाई जगत में दुख है तो वो भी करे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसको भी नहीं, उससे भी भयभीत नहीं होते। लेकिन मोक्ष की इच्छा लेकर के भगवान की भक्ति करना, समझ रहे हैं, ब्रह्म सायुज्य लेना, ये कोई बहुत अच्छी बात नहीं मानी जाती। बहुत अच्छी बात क्या, बिल्कुल अच्छी बात नहीं मानी जाती, इसमें भगवान की भक्ति गायब ही हो जाती। लेकिन अगर कोई करना चाहता है तो उसके लिए भी भक्ति साधन है। वो तब तक भक्ति करना चाहता है जब तक वह मुक्त ना हो जाए, उसके बाद वह भगवान में मिल जाना चाहता है, इत्यादि इत्यादि। लंबी कथा है, ये सब थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा। दूसरे शब्दों में भगवत भक्त अपने लिए कोई कामना नहीं करता। यदि भगवान की इच्छा हो तो भक्त समस्त भौतिक सुविधाओं को स्वीकार करते हैं, और यदि भगवान इसे नहीं चाहते तो भक्तगण समस्त प्रकार की सुविधाएँ यहाँ तक कि मोक्ष को भी ताक पर रख सकते हैं। They can neglect liberation also. और उसको बोला भी गया शुद्ध भक्ति के गुण है मोक्ष लघुताकृत। भगवान की भक्ति करने से भाव भक्ति का लक्षण है, इतना सुख मिलता है कि मोक्ष का सुख भी उसके आगे कुछ नहीं होता। ये पता है शब्द मोक्ष लघुता कृत, मोक्ष के सुख को भी लघु कर देती है भाव भक्ति। इस समय हम लोग विवेक के द्वारा उसको नहीं चाहते मोक्ष को, लेकिन भाव भक्ति के स्तर पर व्यक्ति स्वतः मोक्ष को नहीं चाहता। उदाहरण के लिए समझिए कि भाई जैसे हम लोग एकादशी में अन्न नहीं खाते, इसका अर्थ ये नहीं कि अन्न खाने की इच्छा नहीं है, लेकिन विवेक रहता है कि अन्न खाना आज के दिन ठीक नहीं है। लेकिन कुछ भक्त ऐसे होते हैं जिन्हें खाने की भी याद नहीं रहती। अंतर समझ में आ रहा है? तो साधना की अवस्था में इस समय हम लोग समझते हैं कि इस प्रकार की ब्रह्म सायुज्य की इच्छा ठीक नहीं, तो उधर उसकी इच्छा लेके भजन नहीं करते। तो हम लोग मोक्ष को ताक में रख रहे हैं अलग तरह से, विवेक के द्वारा, शास्त्रीय ज्ञान के द्वारा। लेकिन जब भक्ति में प्रगति कर लेता है, भाव स्तर पर चला जाता है, तो उतने आनंद में रहता है कि मोक्ष ध्यान ही नहीं रहता। मोक्ष मुक्ति मुकुलतांजलि सेवते अस्मान, धर्मार्थ कामान समये प्रतीक्ष। ये बिल्व मंगल ठाकुर कहते हैं कि भगवान में स्थिरतर, भगवान में एकदम स्थिर भक्ति हो जाए तो मुक्ति हाथ जोड़ करके प्रार्थना करती है कि कुछ तो मुझे सेवा का मौका दीजिए, और धर्म, अर्थ, काम तो सेवा का प्रतीक्षा करते हैं। मतलब मुक्ति का स्टेशन तो पहले छूट जाता है तो भक्त लोग उधर ध्यान ही नहीं देते। ठीक है, सबको समझ में आ रहा है? तो भगवान के भक्त मुक्ति के प्रति भी निर्वेद को प्राप्त हो जाते हैं। They are indifferent to liberation also. तो धर्म, अर्थ और काम का तो कहना ही क्या। इसलिए निर्विद्यमाना नाम शब्द भगवत भक्तों के लिए है। आप लोग समझ रहे होंगे जिस तरह से बोला जा रहा है तो ये क्विज में एक्सपेक्ट किया जाना चाहिए। भक्तों को निर्विद्यमाना नाम क्यों कहा जा रहा है? ठीक है, न ही वे आत्मतुष्ट यानी आत्माराम होते हैं, क्योंकि वे केवल भगवान की ही तुष्टि चाहते हैं। इस श्लोक में श्री शुकदेव गोस्वामी भगवान के दिव्य कीर्तन की संस्तुति करते हैं। भगवान के पवित्र नाम के निरपराध भाव से कीर्तन तथा श्रवण से मनुष्य पहले भगवान के दिव्य रूप से परिचित होता है, फिर भगवान के गुणों से और तब उनकी लीलाओं इत्यादि की दिव्य प्रकृति से परिचित होता है। अब प्रभुपाद जी का तात्पर्य बहुत ही रहस्यमय होता जाएगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा। नाम उच्चारण के प्रभाव से व्यक्ति को ये समझ में आएगा, उसको अनुभूति होगी जब नाम प्रभु प्रसन्न होंगे। आपके प्रति कोई अपराध करेगा तो आप प्रसन्न नहीं होते हो, बिकॉज आप एक व्यक्ति हैं, इसलिए आपके प्रति अपराध किया जा सकता है। कैमरे के प्रति अपराध नहीं किया जा सकता। नालायक कहीं के, बेवकूफ, गधे, पाजी, पागल, कुछ भी बोल दूं उस कैमरे को देखो ऐसे कितना नम्र है, है कि नहीं, कितना सहिष्णु है, बोलेंगे उसको क्या बोलेंगे? कुछ नहीं बोलेंगे ना, कोई भी इसका रिएक्शन नहीं होगा। लेकिन किसी व्यक्ति को बोलते हैं तो वो अपराध होता है। अपराध व्यक्ति के प्रति होता है। हम जानबूझ करके बहुत स्लो जा रहे हैं ताकि दिमाग में बात हमें घुस जाए कि अपराध एक व्यक्ति के प्रति होता है, ध्वनि के प्रति अपराध नहीं होता है। Glass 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 glass, इसके प्रति कोई दस नाम अपराध नहीं बताए गए हैं। भौतिक ध्वनि एक ध्वनि है, वह व्यक्ति नहीं है।
नाम स्वयं भगवान है। वाच्यम वाचकमित्युदेति भवतो नाम स्वरूप द्वयम। वाच्य और वाचक, ये भगवान के नाम के दो स्वरूप है। वाच्य है भगवान कृष्ण और वाचक है भगवान का नाम। लेकिन ये नाम के दो स्वरूप हैं, ऐसे रूप को सभी कहते हैं। नाम स्वरूप द्वयम। Is it sinking in no हमको नहीं समझ में आ रहा है कि भगवान का नाम भगवान से अभिन्न है। ना रियलाइजेशन हो, लेकिन कम से कम शास्त्र से श्रवण करके श्रद्धा से युक्त होके करे। नाम प्रभु सारी कृपा करने में समर्थ हैं। तो ये प्रीचिंग मैं आपको ही नहीं कर रहा हूँ, ऑब्वियसली मुझको भी कर रहा हूँ। तो वी शुड मेक श्योर कि एक एक अपराध से बचने का हम प्रयास करें जो उनको, जिससे उनको बुरा लग सकता है। भाई इस जगत में भी किसी कोई बहुत बड़ा डोनर है, उसे कुछ बहुत वस्तु बड़ी मिल सकती है, तो हम हर तरह से उसको प्रसन्न करना चाहते हैं और अप्र, उसको अप्रसन्न करने की जो भी संभावना है उसका हम निर्मूलन करना चाहते हैं। क्यों नटवर प्रभु, आपका संभव है कि नहीं? किसी बड़े ऑफिसर से आपको कुछ फेवर चाहिए, कई बार चाह डिपार्टमेंट को चाहिए होता है कि नहीं? तो आप ये दो चीज ध्यान रखते हैं कि नहीं, उसको कैसे खुश कर दें और उसको अप्रसन्न कैसे ना करें। और आप ये भी जानते हैं, बहुत बहुत अच्छे तरह से मैं बता रहा हूँ, ये मैं बता रहा हूँ मतलब भूरिजन प्रभु की बात बता रहा हूँ, बड़ा इंटरेस्टिंग। तो नटवर प्रभु, अगर आप आप उनको माइक दीजिए, सब उत्तर समझ जाएँगे वो। मान लो किसी ऑफिसर से, ऑफिसर के पास सामर्थ्य है, तो बताइए कि क्या वो बाध्य है आपके प्रति अनुकूल बर्ताव करने के लिए? माइक पे बताइएगा।
नहीं बाध्य तो नहीं होता।
नहीं, बाध्य नहीं है, लेकिन अगर वो आपसे प्रसन्न है तो खूब वो रूल तोड़कर भी कृपा कर सकता है कि नहीं? ये बात आप जानते हैं कि नहीं?
हाँ करते हैं। अच्छा से।
यस, वेरी गुड। बस इतना पूछना चाह रहा था। यही बात भगवान के नाम के ऊपर आप डील करने का प्रयास कीजिए। देखिए नाम में अनंत शक्ति है, लेकिन अपराध करेंगे तो नाम यद्यपि कृपा दृष्टि से हम पर देख रहे हैं, लेकिन कहेंगे ये क्या कर रहा है, तो पूरी कृपा प्राप्त नहीं होती। बुद्धिमान व्यक्ति को यह समझते हुए कि हमारे जीवन की अवधि बहुत ज्यादा नहीं है, प्रयास करना चाहिए कि हम अपराध नहीं करें, तो प्रगति बहुत तीव्र होगी। स्वयं रूप गोस्वामी बोलते हैं, दुरूह अद्भुत वीर्यस्मिन श्रद्धा दूरस्थ पंच के यत्र स्वल्पोपि संबंधे सध्याम भाव जन्मने। ये जो पांच महासाधन है, भक्तों का संग, नाम कीर्तन, धामवास, श्री मूर्ति का श्रद्धा से सेवन और श्रीमद् भागवत का श्रवण।
इनका थोड़ा सा भी संबंध हो, अगर सद्दिया अर्थात अपराध से रहित है तो उसके चित्त में भाव भक्ति का उदय हो जाता है, जिसको सुदुर्लभा कहा जाता है। तो अब समझ में आ रहा है कि नाम कीर्तन का कितना बड़ा सामर्थ्य है भाव भक्ति प्राप्त कराने में। तो अब आप समझ रहे हैं कि क्या करना है हम लोग को? नामापराधों से बचना है। तो अब आप समझिए कि अगर हम निरपराध भाव से करते हैं तो क्या होगा? ये समझ में आएगा कि विग्रह किस प्रकार से भगवान हैं। क्या लिखा हुआ है? दिव्य रूप से परिचित होता है। वो केवल एक मूर्ति नहीं है। भगवान केवल मूर्ति नहीं है। प्रतिमा नहीं तुम्ही साक्षात ब्रजेंद्र नंदन। लेकिन हमको साक्षात ब्रजेंद्र नंदन क्रमशः दिखने लग जाएँगे किसके प्रभाव से? हरि नाम के प्रभाव से। बड़ा ही मिस्टिकल और जादुई प्रोसेस है। ये प्रभुपाद जी का तात्पर्य बहुत सुंदर है। फिर भगवान के गुणों, गुण किस प्रकार से दिव्य है, उनकी दया, उनका सौंदर्य आदि, उसके बारे में व्यक्ति को समझ में आता है और फिर उनकी लीलाओं की दिव्य प्रकृति से व्यक्ति परिचित हो पाता है, समझ पाता है, उनके माधुर्य का अनुभव कर पाता है। ठीक है? प्रश्न आप आप लोग पोस्ट कर दीजिएगा, मैं प्रश्न अंत में लूँगा। यहाँ पर इसका उल्लेख हुआ है कि भगवान नाम को अधिकारियों से सुनकर उसका निरंतर कीर्तन करना चाहिए। इसका अर्थ यह हुआ कि अधिकारियों से श्रवण करना पहली शर्त है। पवित्र नाम का श्रवण करते रहने से क्रमशः मनुष्य भगवान के रूप, गुण, लीलाओं आदि के विषय में श्रवण करने की अवस्था को प्राप्त होता है और इस तरह उत्तरोत्तर उनकी महिमा के कीर्तन की आवश्यकता उत्पन्न होती है। These are beautiful statements अब आप देख रहे हैं स्पष्ट, प्रारंभ में आप सभी लोगों को, हम सभी लोगों को हरे कृष्ण मंत्र करने के लिए बोलते हैं। प्रारंभ का मतलब ये नहीं कि अभी बंद कर दिया, लेकिन आप देखेंगे कि शुरुआत में सिद्धांत, फिलोसफी प्रैक्टिकली नील समझ में आती है। और आप देखिए कि प्रभुपाद यहाँ स्पष्ट बता रहे हैं कि नहीं, नाम उच्चारण करने से बारंबार जब हमारा हृदय शुद्ध होता है, तब चित्त कुछ क्लियर हुआ, तब ये बातें और सूक्ष्मता में समझ में आती हैं। नाम भगवान के रूप के बारे में, गुणों के बारे में, लीलाओं इत्यादि के बारे में। आप जानते ही होंगे, अनुभव कर ही रहे होंगे कि लीलाएँ, बातें कितनी सूक्ष्म चली जाती हैं, लेफ्ट राइट। तो जो लोग जाप बड़ी गंभीरता से करते उन्हें बात समझ में आती है। यद्यपि हिंदी बोली जा रही है, लेकिन आप देखेंगे कि एक असमर्थता का अनुभव व्यक्ति करता है कि क्या कह रहे हैं समझ नहीं आ रहा है।
कई बार बहुत सूक्ष्म होती है ना बात, और अगर आप पूछ लीजिए कि क्या समझाया गया है तो वह व्यक्ति उसको समझने में असमर्थ रहता है। क्यों असमर्थ रहता है? बता सकते हैं क्यों? क्योंकि चित्त भी क्लियर नहीं हुआ है। बात हिंदी वही है, वही हिंदी बोली जा रही है, लेकिन वो समझ नहीं पा रहा इस बात। नथिंग टू बी डिस्करेज लेकिन आप स्वयं आश्चर्यचकित हो जाएँगे कि जाप करते करते मानो उस प्रवचन की आप रिकॉर्डिंग सुने तो आपको अधिक समझ में आएगा। प्रभुपाद जी के ग्रंथ अगर आप नियमित रूप से पढ़िए तो आपको लगेगा ये ये बात कहाँ से थी? पहले तो नहीं थी, पहले भी थी, लेकिन हम उस समय शुद्ध चेतना को प्राप्त नहीं थे, इसलिए समझ नहीं आ रही थी। ये सबको अनुभव है इस प्रकार का। जो लोग नियमित रूप से और बार बार पढ़ते हैं, उनको अनुभव है। कभी कभी लोग, हमने एक बार पढ़, गीता पढ़ ली, एक बार हमने पढ़ ली, भागवत भी एक बार हमने पढ़ ली। अच्छा ठीक, सब समझ लिया, समेट लिया सब हमने। जीवन बीत जाएगा और कई जीवन बीत जाएँगे श्रीमद् भागवतम को समझने में। They are so deep purports. तो एनी how पहली बात आपने यहाँ पे क्या सीखी है? अधिकारियों से सीखना चाहिए। गुरु परंपरा में ही मंत्र प्राप्त करने चाहिए। परंपरा ये क्या है? मंत्रस्ते निष्फला मता। जो परंपरा में मंत्र को नहीं प्राप्त करता है उसका मंत्र निष्फल जाता है। अभी हम श्लोक नहीं कोट कर पा रहे हैं, लेकिन जैसे श्रील प्रभुपाद जी ने हमको हरे कृष्ण मंत्र दिया है या उनके शिष्यों ने दिया है, तो ये सब गुरु परंपरा में इसको ग्रहण किए हैं, ठीक है, और तभी ये कार्य करता है। एक इंटरेस्टिंग बात है, रुचिकर बात है कि प्रभुपाद जी से पहले भी कुछ लोग हरे कृष्ण मंत्र को अमेरिका में लेके गए थे। उनका नाम याद नहीं आ रहा, लेकिन क्या नाम था प्रभुपाद जी के समय? क्या नहीं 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 नहीं, अमेरिका, अमेरिका में प्रभुपाद जी अमेरिका में जाने वाले पहले गौड़ीय वैष्णव हैं। उसके पहले वैष्णव नहीं थे वो लोग, विदेशी लोग थे, और वो भारत आकर के हरे कृष्ण मंत्र प्राप्त किए और ऐसे ही मतलब कोई नियम नियम नहीं पालन कर रहे थे, और वो अमेरिका में गए, लेकिन कोई प्रभाव नहीं हुआ उसका। आप लोगों ने पता नहीं ऐसा अनुभव है कि नहीं, गजल गायकों को हरे कृष्ण करता हुआ आप सुनेंगे लेकिन उसका कोई प्रभाव नहीं होता, कुछ प्रभाव नहीं होता। There is no potency in that. तो जो व्यक्ति भक्ति के नियमों का पालन कर रहा है उसके हरे कृष्ण मंत्र का प्रभाव होता है। प्रभुपाद जी का देख लीजिए ना, उनके पास हारमोनियम, ना करताल, ना मृदंग प्लेयर, कुछ भी नहीं। वो फट फट ड्रम था क्या छोटा हुआ, फट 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 करताल, करताल तो था, करताल से, और उनका कुछ बोंगो ड्रम था कुछ, तो उसको बजा बजा कर प्रभुपाद कितना परिवर्तन कर दिए। So this is very important. और ये बड़ा रुचिकर है कि वो लोग जो प्रभुपाद जी के साथ नृत्य कर रहे थे वो श्रवण कर रहे थे ये शुद्ध नाम को जो प्रभुपाद के द्वारा उच्चारित था, और कीर्तन भी कर रहे थे। और आप जानते हैं कि यद्यपि वह एलएसडी इत्यादि ले रहे हैं, लेकिन वह अपराध नहीं कर रहे हैं नाम के प्रति।
तो इसीलिए बड़ी तीव्रता से प्रगति की। प्रभुपाद जी के बड़े सुंदर शब्द हैं, बहुत एनकरेजिंग इस शब्द में कि व्यक्ति एक शुद्ध भक्त है, वह कीर्तन कर रहा है, वो लोग बैठे हों, वो ध्यान न दे रहे हो तो भी प्रभावशाली है। It's like radio activity, it's like radio activity, बच ही नहीं सकता भाई। जब पेड़ को प्रभावित करेगा तो फिर छोटे बच्चों को और अनकॉन्शियस लोगों को भी तो प्रभावित करेगा। तो कीर्तन एक ऐसा जिसमें बच्चों को भी लाया जा सकता है, वो डिस्टर्ब नहीं कर सकते। कीर्तन में बच्चे लोग डिस्टर्ब नहीं कर सकते। कूद कूदेंगे, कूदना, कूदो जितना कूदना है, कोई दिक्कत नहीं, <laughs> कूदने के लिए ही है हरे कृष्ण कीर्तन। This is very nice. परम विजेते, कोई डिस्टर्ब नहीं कर सकता है। ये बहुत अच्छी बात आप लोग प्लीज समझने का प्रयास करिए। जितना नाम जप अच्छे से करेंगे उतना ही अधिक श्रीमद् भागवतम समझ में आएगी। नहीं तो <laughs> केवल जोक समझ में आते हैं या कुछ कहानी समझ में आती है जो भागवत में बोली जा रही है, बाकी सब गायब हो जाता है। ठीक है, तो ये बात आप लोग समझ पा रहे हैं इस पैराग्राफ को। उत्तरोत्तर भाई जितना हमें भगवान के यश की दिव्यता का अनुभव होगा तो उतना ही इंक्रीजिंग, इंक्रीजिंग वे में, उतना ही उत्तरोत्तर हृदय में उसका महत्व प्रकाशित होगा कि भाई ये करना है, ये करना है, ये करना है, कि यही सबसे महत्वपूर्ण है, यही सबसे महत्वपूर्ण है, यही सबसे महत्वपूर्ण। मैं इससे आगे नहीं जा रहा हूं, क्लास नहीं समाप्त कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं अभी इससे आगे नहीं जा रहा हूं। पहले ये बात समझिए, उत्तरोत्तर उनकी महिमा के कीर्तन की आवश्यकता उत्पन्न होती है। ये समझ में आ रहा है या नहीं समझ में आ रहा है कि यही करना है, यही करना है, यही करना है, ये बात दिमाग में घुस जाती है। तो जाप का बड़ा लिंक है श्रीमद् भागवतम से। This is very subtle point to be understood. ये नहीं कि हम मान लीजिए कथा सुन रहे हैं तो पेंटिंग करना है उसके बीच में, या स्वेटर बुनना है, या और कुछ करना है। सुखदेव परीक्षित महाराज स्वेटर नहीं बुन रहे थे वहां। यही करना है, यही करना है। लोग बार बार वही प्रश्न करते हैं, श्रद्धा कैसे आएगी, दिख नहीं रहा श्रद्धा कैसे आएगी। नाम उच्चारण, बड़ी गंभीरता से नाम उच्चारण करें। तो नाम उच्चारण, श्रीमद् भागवतम का श्रवण, ये दोनों आपस में इस प्रकार से हमको हृदय को शुद्ध करते जाएँगे। जितना जितना हृदय शुद्ध होगा उतनी ही और इस श्रद्धा बनती जाएगी, नहीं यही करना है और बड़ी गंभीरता से करना है, और यही करना है, बहुत गंभीरता से करना है।
जैसे फिर से हम नटवर प्रभु के पास माइक दीजिए, माइक आपके पास में ही है। मान लीजिए आप उस ऑफिसर के पास बैठे हो और एकदम से घर से कॉल आ जाए, चलिए आपकी पत्नी का ही कॉल आ जाए कि वो आटा लेके आना है तो क्या बोलेंगे? हिश! यही बोलेंगे, रुको भाई अभी रुको, मीटिंग में है। बोलेंगे कि नहीं? बोली हाँ या ना, इतना तो बोल दीजिए। हाँ हाँ <laughs> घबरा रहे हमारी पार्टी में आके, ठीक है।
हाँ बोला।
हाँ स्वाभाविक सी बात कि मैं अभी बहुत महत्वपूर्ण मीटिंग में हूँ, बाद में बात कर लेना। So you know what I am going to say सबको समझ में आ गया? कम से कम सोलह माला के समय अपने फ़ोन या और सब चीज़ों को ताक पर नहीं, महाराज इस बात को बोलते बड़े सुंदर तरह से याद समझिए। आप हरिनाम दीक्षा पुस्तक पढ़े थे ना कि एक आ, कौन सी पैसेंजर ट्रेन है और राजधानी जा रही है तो passenger train loop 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 line वाली ट्रेन को आगे नहीं किया जाता है, पहले राजधानी को पास करने देते हैं। तो हम अनावश्यक बातें क्यों करें? अनावश्यक बातें क्यों करें जब मैं? बहुत इंपॉर्टेंट है। इस our private exclusive time with Radha and Krishna. जितना वो समय आप तबीयत से नाम उच्चारण कर लेंगे बढ़िया से तो उसका प्रभाव देखेंगे कि श्रीमद् भागवतम समझ में आने लगती है। अब इसको और कोई तरीका हम और नहीं कहना चाहते, जो जितना अच्छे से करेगा उसको उतना ये महत्व समझ में आएगा, फिर जितना महत्व समझ में आएगा उसको उतना महत्व देगा, और नहीं तो ज़िंदगी बीती जाएगी और महत्व नहीं से देगा। समझ में आ गया उत्तरोत्तर महिमा के कीर्तन की, भाई यही कीर्तन करना है। मैं ये बात बोल रहा हूँ, इसका अधिक महत्व है कि मैं भागवत पढ़ लूँ, भागवत बोलूं, उसका अधिक महत्व है। ये समझ में जिस दिन आ गया हमारा जीवन परफेक्ट हो जाएगा। इज इट नॉट अभी तक समझ में नहीं आया है। आप तुलना कीजिए ना, एक कृष्ण नाम बारंबार बोल रहा हूँ और एक करोड़ अश्वमेध यज्ञ, वो भी उसके बराबर नहीं है। जिस दिन समझ में आ गया उस दिन फालतू की बात बोलेंगे, उस दिन कभी बोलेंगे कि हमारा सोलह माला हो गया है, अब हम और नहीं करेंगे। So we are not at that stage, अभी हमको और समझ में आने में टाइम लगेगा, लेकिन आएगा धीरे धीरे समझ में इस बात को कि सबसे महत्वपूर्ण सेवा है। ठीक है, यह विधि न केवल भक्ति की सफल संपन्नता के लिए संस्तुत की गई है, अपितु उन लोगों के लिए भी है जो भौतिक रूप से आसक्त हैं। मतलब भक्ति में कोई सिद्ध होना चाहता तो ठीक है, और अगर कोई भोग चाहता तो वह भी उसको प्राप्त हो जाएगा। श्री शुकदेव गोस्वामी के अनुसार सफलता प्राप्त करने की यह सुस्थापित विधि है, जो न केवल उनके द्वारा अपितु समस्त अन्य पूर्ववर्ती आचार्यों द्वारा स्थापित की गई है। क्या शब्द था संस्कृत में? निर्णीतम। स्पष्ट है?
अतएव और आगे प्रमाण देने की आवश्यकता नहीं रह जाती। यह विधि न केवल आदर्शवादी सफलता के विभिन्न विभाग के जिज्ञासियों के लिए संस्तुत है, अपितु तो उन लोगों के लिए भी है जिन्होंने कर्मी, दार्शनिक या भगवत भक्त के रूप में पहले ही सफलता प्राप्त कर ली है। समझ में आ गया है? किसी भी क्षेत्र का साधक और किसी भी क्षेत्र का साधना सिद्ध, उन दोनों के लिए ये कहना चाहते हैं। जो आदर्शवादी सफलता के विभिन्न विभाग, कर्मी के लिए आदर्शवादी सफलता क्या? आदर्शवादी समझते हैं, आइडियल सफलता क्या है? भोग मिल जाए। एक एक लाइन समझिए, बहुत अच्छे शब्द हैं। एक योगी के लिए क्या आदर्शवादी है? वो आत्मा में रमण करने लग जाए। और भक्त के लिए आदर्शवादी सफलता क्या है? भगवान का प्रेम मिल जाए। तो इसके लिए जिज्ञासु जिज्ञासु मतलब कैसे मिले ये सफलता, उनके लिए भी संस्तुत है, मतलब कि साधकों के लिए, और जो इसमें सफल हो गए हैं उनके लिए भी भगवान का नाम उच्चारण। ठीक है, are you all with me? Clearing? मैं एक एक लाइन को समझाने का प्रयास कर रहा हूं आप लोग को। श्रील जीव गोस्वामी का उपदेश है कि भगवान के पवित्र नाम का कीर्तन उच्च स्वर से और साथ ही पद्म पुराण की संस्तुति के अनुसार निरपराध भाव से संपन्न किया जाना चाहिए। प्रभुपाद जी जीव गोस्वामी जी की टीका को सार में बताते हैं। अभी आप पहले यहां समझ लीजिएगा, फिर हम लोग कल से टीका को और डिटेल में पढ़ेंगे। तो आपने क्या चीज सीखी है? तो बहुत लोग आपको बोलेंगे इस प्रकार से, मानसिक जप करो, मानसिक, मन में। तो उनसे बोलो कि ये भी मन में ही बोलिए ना। <laughs> ये भी मन में, इसका उसको बोल क्यों रहे हैं? ये भी मन में बोलिए कि मन में जप कीजिए, इसको बोलने की क्या जरूरत। तो देखिए, कहीं भी संदेह हो तो श्रील प्रभुपाद जी क्या कह रहे हैं वो सामने रखिएगा, वो एकदम प्रमाणिक है। और बाकी सब लोग अपने अपने मतों को प्रस्तुत कर रहे हैं और उनके मतों को हम रेस्पेक्ट करते हैं, वैष्णव हैं जो भी कर रहे हैं, मन में बोलना चाहें, whatever they want to do. परम पूज्य वृंदावन चरण महाराज तो बड़ा विनोद में कह रहे थे, भाई कलयुग में मन की भक्ति का कोई बहुत विश्वास नहीं है। मेरा अपना अनुभव है, नटवर प्रभु आप शायद इसमें समय हेल्प करेंगे, सपोर्ट करेंगे। गायत्री करते करते हम लोग सात मंत्र बोलते हैं, कभी कभी भूल जाते हैं छठा बोला ही कि नहीं, जबकि हर मंत्र को दस बार बोलना होता है, लेकिन कभी कभी लगता है कि बोले कि नहीं, ऐसा मन भाग जाता है कि नहीं, फिर वो कभी दोबारा कर लेते हैं, लेकिन याद ही नहीं आ रहा है। वो दस बार बोले कि नहीं बोले ये भी याद नहीं रहता, इतना हमारा मन चंचल है।
कलयुग का मन भाई, कलयुग का मन है। आंधी की तरह मैं आज विचार कर रहा था, मन में कौन सी आंधी कब चलेगी? कभी काम की आंधी, कभी क्रोध की आंधी, कभी लोभ की आंधी, क्या कंट्रोल है? कोई कंट्रोल नहीं है। जैसे बाहर जो मौसम हो रहा है उसमें कोई कंट्रोल तो है नहीं, लेकिन एक कंट्रोल है। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे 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 राम हरे राम राम राम, Hare Hare। Chanting is easy maybe hearing is difficult chanting को सुनना कठिन हो सकता है, भाई मन उधर भाग गया, लेकिन chanting is easy Hare Krishna Hare Krishna Krishna Krishna, Hare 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 Ram Hare Ram Ram Ram, Hare Hare. Chaitanya Charitamrita में भी वर्णन है, संख्या संकीर्तन करी उच्च करिया। महाप्रभु संख्या संकीर्तन, हम लोग जो संख्या पूर्वक कीर्तन कर रहे हैं, वह उच्च स्वर में करते थे। तो उच्च का मतलब ऐसा भी नहीं है कि हरे कृष्णा हरे कृष्णा, लेकिन ऐसा होना चाहिए कि आपको सुनाई पड़े। ये जप के बारे में बोल रहे हैं। और बाकी जो संकीर्तन है वो तो है, ये सौ गुना अधिक शक्तिशाली होता है। चैतन्य भागवत में हरिदास ठाकुर जी इस बात को बोलते हैं कि क्यों? क्योंकि सुनने वाले का भी इसमें लाभ होता है। Is that okay? तो ये पॉइंट क्लियर हुआ कि हमें कीर्तन कैसे करना है। हरि नाम कीर्तनम, भाई मन में क्या कीर्तन करेंगे? कीर्तन मतलब ही बोलना, कीर्तन का मतलब ही बोलना है। और शास्त्र में इसका वर्णन भी है कि भगवान विष्णु की स्मृति भी पापों को नष्ट करने वाली है। अघ निश्चितम भगवान हरि का स्मरण, लेकिन बहु बहु आयासी न साध्यते, लेकिन बहुत प्रयास के बाद भगवान का स्मरण सिद्ध होता है। लेकिन ओष्ठ स्पंदन मात्रेणा, होठों को स्पंदित वाइब्रेट कराने मात्र से पापों को नष्ट करता है, ततो कीर्तन वरम। इसलिए ऐसे करके श्लोक है, कीर्तन इसलिए श्रेष्ठ है। बट ट्राई कीजिए। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा राम राम हरे हरे। अच्छा चलिए अब भगवान विष्णु का स्मरण करने का प्रयास करें। बहुत कठिन है प्रयास किसमें, मैं नहीं कह रहा कि इम्पॉसिबल, लेकिन प्रयास किसमें अधिक है? स्मरण करने में, बोलने में हरे कृष्णा नहीं। फिर से एक बार ट्राई कीजिए। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा राम राम हरे। It's just very easy. You can also check emails while you chant Hare Krishna. Is that easy? खाइते सुईते यथा तथा नाम ले। मैं ये नहीं बोल रहा हूं, खाली बोल रहा हूं कि इतना आसान है, इसीलिए लोगों को श्रद्धा नहीं होती। बस तो क्या आप यहाँ से सब भूल जाओ, लेकिन एक बात याद रखना कि नाम उच्चारण बोल के करना है और स्पष्ट बोलना है। किश किश निश निश मिश मिश नहीं। हम ये बोलते बोलते मुझे समाधि लग जाएगी, लेकिन लोग फिर भी वही गलती करेंगे, क्योंकि हमने रिकॉर्डिंग मिलवाई मिलवाई लोगों से जानबूझकर, तब भी यही बोल रहे हैं, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 कृष्णा, हरे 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 नाम। तो ये सब है, ध्यान दीजिएगा कि मंत्र बत्तीस अक्षरों का है, एक भी अक्षर खाना नहीं है। क्या खाते हैं हम लोग? प्रसाद खाते हैं, मंत्र नहीं खाते हैं। डज that make sense? स्पष्ट बोलिएगा, फाइन। और फिर निरपराधिक भाव से करने चाहिए, उसको हम चर्चा भी आगे करते हैं। मनुष्य भगवान की, भगवान के होना चाहिए, भगवान के प्रभावों से अपने को उबार सकता है। मतलब अगर पापी व्यक्ति भगवान की शरण जाकर के भगवान से वह पापों से मुक्त हो सकता है। मनुष्य भगवान के नाम की शरण लेकर अपने को भगवान के चरण कमलों के प्रति अपराधों से छुड़ा सकता है। भगवान की शरण ले सकता है तो भगवान की शरण लेता है तो सारे पापों से मुक्त हो जाए। और मान लो भगवान के प्रति अपराध हो जाए तो, विग्रह के प्रति अपराध हो जाए तो क्या नाम की शरण लेकर के मुक्त हो सकता है। किंतु यदि कोई भगवान नाम के चरणों पर अपराध करता है तो वह अपने को बचा नहीं सकता। नाम अपराध का कोई निदान नहीं है नाम उच्चारण करने के अलावा। नाम उच्च, नाम अपराध का कोई निदान नहीं है। सबसे तो अच्छा है कि अपराध किए ही ना जाएँ। नाम अपराध काटने में बहुत टाइम लगता है। अभी भी मौका है, आप लोग क्लास छोड़ सकते हैं। नाम अपराध काटने में बहुत टाइम लगता है, इसलिए साधक जन अपराध न करने पे विश्वास रखते हैं। I am counting one two and three, you want to continue the purport? ठीक। पद्म पुराण में ऐसे अपराधों का उल्लेख है जिनकी संख्या दस बताई गई है। पहला अपराध उन महान भक्तों को कलंकित करना है जिन्होंने भगवान की महिमा का उपदेश दिया है। इसको बहुत महत्वपूर्ण तरह से समझिए। हमको पता है कि उस भक्त में, पहले तो हम ग्रॉस में बोल रहे हैं, हमको पता है कि उसमें कोई दोष नहीं है, एटलीस्ट वो दोष नहीं है, लेकिन जबरदस्ती दोष बना बनाकर प्रचार करना। देखिए, गुरु का कर्तव्य है कि शिष्य को या जिसने साइन अप किया है सो टू स्पीक, उसके हित के लिए, उसके हित के लिए बताए कि तुम यह ठीक नहीं कर रहे हो। तो इसको <laughs> इसको वैष्णव अपराध नहीं कहा जाता है। गुरुजी आपने अपराध किया हमारे प्रति, ऐसा नहीं। मान लो कोई जप में सोता है या और कुछ गलत कार्य कर रहा है तो गुरु डांट लगाते हैं, इसको नहीं अपराध बोला जाता है। या आप मान लीजिए गुरु नहीं भी है, मित्र है और आप उसके हित के लिए कुछ बोल रहे हैं कि प्रभु जी आप ऐसा कर रहे हैं, शायद ये ठीक नहीं है आपके लिए, लेकिन हित भावना है, ये हृदय में देखना चाहिए, तो इसको अपराध नहीं कहा जाता है।
ठीक है, लेकिन जानबूझकर कलंकित सब करना समझ रहे हैं कि भाई वो अब मान लीजिए प्रसिद्ध हो रहा है या वो प्रगति कर रहा है या भजन में आगे बढ़ रहा है तो उसके भजन में बाधा देना, कलंकित करने का समझ ही रहे ना। एक तो यह होगा कि उसकी सेवा में बाधा देना, उसके बाद उस भजन ना कर पाए, ये भी परेशान करना इस प्रकार से, और वैसे भी उनको बुरा भला कहना, ये बहुत बड़ा अपराध है, इसको नाम सहन नहीं करता। जैसे कि आप जानते हो हरिदास ठाकुर जी के प्रति क्या नाम था, राम रामचंद्र खान ने किया था, वैश्या को भेज करके उनको गिराने का प्रयास कर रहा है। सोचिए वो बुद्धू अगर जाकर हरिदास ठाकुर जी के चरणों की धूल ले लिया होता तो उस समय उसका नाम उन लोगों में होता जिन्हें कृष्ण प्रेम प्राप्त हुआ। सी द मिस्टेक, पता नहीं क्या उसकी बुद्धि थी। ठीक है। अच्छा, दूसरी बात क्या है, सामान्यतः भी भक्तों की निंदा करने से बचिए, उससे कुछ नहीं मिलता है। भक्तों की निंदा करने के लिए हम यहाँ इस्कॉन ज्वाइन नहीं किए हैं। सबके हम इस्कॉन जीबीसी के द्वारा पुलिस इंस्पेक्टर के रूप में नियुक्त नहीं हैं, क्योंकि निंदा करने की प्रवृत्ति बनी रहेगी तो कोई महान भक्त उसके प्रति भी निंदा हो जाएगी। तो ये तो बहुत बड़ा विषय है, लेकिन कुछ बातें मैं जरूर बता रहा हूँ, ये बहुत ध्यान देना होगा। ये गलत कर रहा है, वो गलत कर रहा है, ये गलत कर रहा है, वो गलत कर रहा है, ये गलत कर रहा है, वो गलत कर रहा है, वो पूरा दिन वही चर्चा करेंगे तो जो लोग महान भक्त हैं, अच्छे भक्त, उनकी भी निंदा शुरू कर देंगे। और कभी-कभी हम बोलते भी हम निंदा कर नहीं रहे हैं, लेकिन एज if लग रहा है कि भगवान नहीं जान रहे हैं कि हम क्या कर रहे हैं। और उसका प्रभाव अपने चित्त में भूरिजन प्रभु बहुत अच्छी तरह बताते हैं, कहते हैं आप देखेंगे आपका हृदय ऐसा लगेगा संकुचित हो गया। तो प्रयास करें कि वाणी से हम भक्तों का गुणगान करें। हर भक्त भगवान को प्रिय है। बहुत अच्छी बात आती है, भागवतम में ही आती है, भगवान की उक्ति है, क्या हम अपने हाथ और पांव को अपने से अलग देखते हैं? तो बड़ा अच्छी बात है। तो इसलिए कोई भी जीव भगवान से अलग नहीं है, उन्हीं का अंश है। तो उनसे द्वेष करना तो कोई बहुत अच्छी बात नहीं है। ये एटलीस्ट भगवान शिक्षा दे रहे हैं, हमको प्रयास करना चाहिए इसको अप्लाई करने का। हो सकता हो किसी से हमारा अच्छा संबंध नहीं हो, इसका अर्थ यह नहीं कि आप उन्हें हरे कृष्ण नहीं बोल सकते या उनको नमस्कार नहीं कर सकते। हो सकता हमको पसंद नहीं करते हो, is it not, that's fine. क्या हम भगवान हैं? <laughs> क्या किया सकता है इसमें? भाई सबका कंडीशन नेचर है, हो सकता है हमको पसंद नहीं करते हो, लेकिन हम लोग हरे कृष्णा तो कर ही सकते हैं। मेक सेंस? ये तो बहुत मतलब चलिए ये तो बहुत हल्की फुल्की बातें में, लेकिन कलंकित तो कम से कम नहीं करना चाहिए।
और प्रभु जी वो हमें कलंकित करे तो क्या कर सकते हैं आप? ये दोनों तरह के फैक्टर ले रहा हूँ। आप ना कीजिए तो अब जो कर रहा है वो अपना भर कर्म भोगेगा, क्या कर सकते हैं? लोग सोच नहीं रहे कि हमारे पास बहुत टाइम नहीं है सब काम करने के लिए। भजन नहीं हो रहा है और भजन को हरास करने वाले कार्य में हम खूब साधना कर लें, ये तो सर्वश्रेष्ठ निर्णीत तरीका है नरक में जाने का। तो ये पहला पॉइंट व्यक्ति को बचने का प्रयास करना चाहिए। भक्तों के, भक्तों की सराहना करने के द्वारा ही हम भक्ति में आए हैं। Do you agree? कोई भक्त कुछ भक्ति करा, उसने कोई पुस्तक दी या वो कीर्तन कर रहा था या उसने कथा बोल रहा था, वह सुनकर उसकी सराहना, एप्रिसिएशन करके ही हम भक्ति में आए। आपको लगा ना ये लोग अच्छे हैं, या ये लगा था ये लोग बहुत खराब लोग हैं इसलिए मैं इस्कॉन ज्वाइन कर रहा हूँ। कोई ज्वाइन करता है इस तरह इस्कॉन? ये लोग बहुत खराब हैं इसलिए मैं भी भक्ति करूँगा, ऐसा होता है नहीं? ये व्यक्ति बहुत अच्छा है इसलिए भक्ति करूँगा, ऐसे तो आए ना भक्ति करने के लिए। So one have to be very careful. और ध्यान दीजिएगा कि इस्कॉन एक हॉस्पिटल है, यहाँ सब सिद्ध नहीं है। तो हॉस्पिटल में हर प्रकार के लोग होते हैं और ये, अ, बाय the way पागलों का हॉस्पिटल है। हाँ, वो, वो, वो पागल नहीं, तीन उंगली तेरी तरफ, मैं भी पागल, समझ रहे हैं, हम सभी लोग पागल हैं डिफरेंट डिग्री में, क्योंकि शरीर से अपनी पहचान कर रहे हैं, तो वी कैन डू एनीथिंग। जो व्यक्ति अपनी पहचान शरीर से कर रहा है वो कुछ भी कभी भी कर सकता है। इंद्रिय तृप्ति के लिए लोलुप रहता है तो वो सब चलता रहेगा, उसमें हमको नहीं फंसना है। जो व्यक्ति हमारे अनुगत्य में नहीं, मतलब हमारे अनुगत्य का मतलब वो हमारे, हमारी बात नहीं सुनने वाला है, उसको सुनाने की जरूरत नहीं है और उसकी निंदा भी करने की जरूरत नहीं। मैं एकदम सेफ मोड पे चल रहा हूँ, उधर तो छोड़ ही दीजिए कि भक्तों को कलंकित करना, वो तो बिल्कुल ही भूल जाइए। इधर भी मान लो कोई भक्त लोग गलत कर रहे हैं, कुछ गलती कर रहे हैं, वो उनके और उनके अधिकारी के बीच में है। अधिकारी मतलब जिनके अंडर में भक्ति कर रहे हैं, हमारा नहीं है कोई अधिकार उसके ऊपर। क्या ये सब लोग को बात समझ में आ रही है? ओके। और यह भी नहीं करना चाहिए कि मान लो कोई भक्त है, उसने खूब भक्ति करी और किसी कारणवश वह गिर पड़ा, समझिए कि हम लोग माया के समुद्र में हैं, सब तरफ माया है, कहाँ माया नहीं है, और वो गिर पड़ा, अगर हमने मजाक बनाया और दूसरों को बोले अरे पता है उसके संग क्या हुआ, अरे वो उसकी वो है ना, वो माता जी, वो माता जी की वो माता जी ना, ये उसके संग उसका ये चक्कर हो, ये वो, भैया दो हफ्ते बाद पता लगा आपका भी इसी प्रकार का चक्कर में फंस जाएँगे। वी शुड नेवर लाफ।
प्रभुपाद जी प्रथम स्कंद के प्रथम अध्याय स्कंद में ही, प्रथम अध्याय में ही कहीं, नहीं, प्रथम अध्याय में नहीं, चौथे पांचवें अध्याय में बोलते हैं कि स्त्री और धन के कारण बहुत से भक्तों का भी पतन हुआ है। इतनी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन ये देखना चाहिए कि उस व्यक्ति ने सेवा कितनी करी है। हंसे तो फंसे। <laughs> भगवान फिर आपकी वही वही पेपर आपके सामने भी डाल देंगे। <laughs> बेटा उसका वो तो पेपर में चलो डाउन हुआ, तुम देखते कितना पास होते हो। We should never laugh, क्योंकि ये भी एक प्रकार का कलंक लगाना होता है कि देखो उसने ऐसा किया वैसा किया इत्यादि इत्यादि इत्यादि। We are not his जज, फाइन। दूसरा अपराध है, मैं इसलिए बोल रहा हूं कि देखिए अपराधों का मार्जन करना बहुत कठिन होता है, तो प्रयास करें कि अपराध हो ही ना। <laughs> रामकृष्ण प्रभु जो भजन में लगे रहते हैं वो बोला, हमने कहा प्रभु जी आप नाम अपराध हो जाता है तो क्या करें, करो ही मत। <laughs> वाह, ये तो बड़ा अच्छा सोल्यूशन है, करो ही मत। लेकिन यही चीज परम पूज्य वृंदावन चंद महाराज भी बता रहे थे, याद आ रहा है? अपराध करने से अपराध होता है, नहीं करने से अपराध नहीं हो जाता है। आप लोग भयभीत हो रहे होंगे और भयभीत होना भी चाहिए अपराधों से। भाई जैसे अब मैं कहूं कि यहाँ पे स्विच में सॉकेट में आप लगा देना सॉकेट, तो आप स्वाभाविक रूप से हाथ पूरा गीला करके अच्छे से <laughs> और उसमें भी पानी थोड़ा चला जाए तब तो डालते हैं ना सॉकेट, ऐसे लगाते हैं ना। नहीं, आपको पता है कि बिजली का उपयोग बहुत अच्छे से कर सकते हैं, लेकिन पानी में अच्छे से हाथ घोल करके लगाएंगे तो कुछ और भी चार्जिंग हो जाएगी, <laughs> हमारी हमारी भी चार्जिंग हो जाएगी। तो भय होता है कि नहीं, ध्यान देते हैं कि नहीं? तो एक बार भक्त प्रश्न कर रहे थे कि अपराध से कैसे बचे। पहले तो समझें कि क्या अपराध है और एक एक को पकड़ें। महाराज पे बहुत अच्छा बोले, ज्यादा बोलने से अपराध होता है। बा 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 करते जाएंगे तो पता लगा किसी का अपराध हो ही जाएगा। तो अपनी जीभ को नाम जप में लगाए के रखिए, क्या दिक्कत है? श्रीमद् भागवतम सुनिए, बोलिए, इससे आप बच जाओगे। सब सुन लिया है क्या? सारे सारे महाराज जी के प्रवचन, प्रभुपाद जी के लेक्चर सब सुन लिए ना हम लोगों ने? सब धारण कर लिया है, सारे अठारह हजार श्लोक भागवत की याद कर लिए है कि नहीं? एक भी श्लोक मुश्किल से याद होता है हम लोग। तो वाणी को वहां लाभ, उस, उस लाभ को प्राप्त करने में लगाइए ना। सुनना भी नहीं है, अच्छा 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 समझ गए समझ गए प्रभु जी, बोलना अपराध है, नहीं सुनना भी नहीं, वो आप टीका में आगे भी देखेंगे, सुनना भी नहीं चाहिए, ठीक है, उससे भी हमारे पुण्य क्षीण होते हैं। दूसरा अपराध है, इस पे एक और मैं कहना चाह रहा था, महाप्रभु ने जब जगाई मधाई के पाप ले लिए तो वो काले हो गए, तो बोले कैसा दिख रहा हूं मैं? तो अद्वैताचार्य ने कहा कि अब आप श्याम सुंदर जैसे दिख रहे हैं। <laughs> फिर कहे चलो चलो तुम लोग कीर्तन करो तो ये पाप मेरे दूर से मेरे पास से चले जाएँगे। तो सब भक्त तो कीर्तन करने लगे तो वह वो फिर गौर वर्ण के हो गए। तो कहते हैं ये पता है पाप कहाँ गए, जगाई मधाई के? तो कहे कि जो महाप्रभु ने कहा कि जो वैष्णवों की निंदा करता है उसके माथे पर जगाई मधाई का पाप ट्रांसफ़र हो जाएगा। ये चैतन्य भागवत में स्पष्ट वर्णन। तो अगर कोई सोच रहा हो कि बहुत लाइट फील कर रहा हो, he can increase his weight, <laughs> वो अपने पापों का बोझा बढ़ा सकता है वैष्णव की निंदा करके। Devotees are very dear to the Lord. अब पता नहीं यहाँ पे किस पे उदाहरण, जैसे नटवर प्रभु, आपकी छोटी बच्ची, प्यारी सी बच्ची है, इज इट नॉट? आप आपकी बच्ची को ले, अरे कितनी क्यूट बच्ची है, तो किसका गुणगान हो रहा है? बच्ची का हो रहा है। आपको अच्छा लगता है कि नहीं? और कोई उसकी निंदा करे तो बहुत खराब लगता है कि नहीं? यस, ये पिता से बच्चों से, पिता माता से पूछे कि बच्चों के प्रति कितनी आसक्ति होती है। तो भगवान सभी भक्तों से बहुत प्रेम करते हैं, इसलिए सभी से करते हैं। तो इसलिए हमें भक्तों की को खुश करने का प्रयास करना चाहिए, और ना कर सके तो कम से कम अपराध नहीं करना चाहिए। सबसे तो अच्छा है किसी के भजन में सहायता करें, और नहीं कर सकते तो कम से कम अवरोध नहीं डालें। मैं इस पर बहुत बल दे रहा हूँ क्योंकि इसके लिए दुख भोगना पड़ता है। बाकी अपराध बार बार उच्चारण करने से चले जाते हैं, लेकिन पहला अपराध और सातवां अपराध के लिए भक्तों को दुख भोगना पड़ता है। ये आगे भी हम कल जब टीका में पढ़ाएँगे, बड़ा स्पष्ट नाम कौमुदी में बात बताई जा रही है। महत अपराध से बचना चाहिए। एक और बात ध्यान रखिए, बहुत एग्जाम्पल प्रत्यक्ष देखिए। प्रहलाद महाराज नारद जी की सेवा किए तो देखिए असुर कुल में वंश, असुर वंश में जन्म लेने के बाद भी शुभ वासना का निर्माण हुआ, भगवान में मति लगी और वैकुंठ में जय विजय हैं, और वहाँ चार कुमारों का अपराध कर दिए तो वहाँ से गिरे और उनको भोग की वासना उनके हृदय में जागृत हो गई। तो ये भी बहुत ध्यान देना होगा कि भजन कर रहे हैं और भोग की वासना नहीं जा रही है तो उसका मतलब है कहीं ना कहीं अपराध, और मुख्य रूप से कहीं महद अपराध है, किसी भक्त का हम अपराध कर रहे हैं। You have to be very careful on that. Is okay? ठीक है, ओके। हाँ, माइक पे पूछिए।
जैसे कि मंदिर में एक, एक ये है कि कई भक्त लोग जप करते हैं, मान लो हमको उसको बोलते हैं जप क्यों कर रहे हो, अभी सेवा करो, कि जिसका सेवा का टाइम रहता है। जैसे काफ़ी बार हम देखते हैं कि जैसे बोलते हैं कि भक्त बोल रहा है मैं अभी जप कर रहा हूँ, लेकिन कोई बोलते हैं अभी आपका सेवा है अभी जब।
उस भक्त को यह निर्णय करना चाहिए कि मेरी सेवा कब से शुरू हो रही है। मान लीजिए किसी की सेवा छह बजे से शुरू होती है तो फिर से वो उठ के माला कर लेना चाहिए। अगर वो गंभीर है तो ऐसे ही करेगा।
भक्त लोग बोलते हैं अरे आप क्यों अपराध कर रहे हो, मैं जप कर रहा हूँ, मेरे को डिस्टर्ब मत करो, ऐसे ही बोलते।
अब पता नहीं, मैं समझता हूँ कि आपके ऊपर घटित तो होता नहीं होगा कि मंदिर में किसी के सेवा देने वाले आप तो हैं नहीं, <laughs> तो आप जिसका सेवा करने वाले का होगा वो अपना देख लेगा, है कि नहीं?
जो सेवा करने वाला डिवोटी है, उसको भी सोचना चाहिए कि भाई मेरी अगर सेवा छह बजे शुरू होती है तो मुझे सुबह उठ के माला कर लेना चाहिए। देखिए, वस्तुतः अगर मैं किसी का अथॉरिटी हूँ और उसकी छह बजे सेवा है तो मैं उस खाली इतना बोलता हूँ कि आप बस मंगल आरती का दर्शन करके माला पूरा करो, किसी भी तरह माला पहले पूरा करो। अब अन्य अथॉरिटी क्या सोचते हैं और कैसे करते हैं वो उनके ऊपर, हम उस पर कोई टीका नहीं कर रहे हैं। लेकिन अगर किसी की छह बजे सेवा हमने देनी पड़ती है, या पहली बात तो ब्रह्मचारी को तो हम देते नहीं है, और अगर देनी भी पड़ती है तो मैं बोलता हूँ आप सुबह जल्दी उठ करके माला पूरा कर लीजिए। सभी लोगों को पता है इस प्रकार से कहीं भी आपको ट्रैवल करना होता है तो आप पहले माला पूरा कर लीजिए, पहले माला पूरा कर लीजिए, ठीक है। You want to ask a question? वैष्णव अपराध के बारे में कुछ पूछना चाहते हो तो आप पूछ लीजिएगा, तो माइक ऑन कीजिएगा।
हरे कृष्णा प्रभु जी, समटाइम्स ऐसा होता है कि हम सामने वाले को ऑफेंड करना नहीं चाहते, but take it as a like offence,
हाँ, तो क्षमा मांग लीजिए।
like unknowingly by our gestures और समथिंग।
हाँ, हो सकता है ऐसा कि किसी को लग जाए, मान लीजिए आपने किसी ने हरे कृष्णा कहा और आप ध्यान नहीं दे पाए, कि कभी कभी आप कभी आप कभी आपको पता भी चल जाता है कि हम अपराध करना नहीं चाहते थे, वो बुरा मान गया, तो क्या दिक्कत है। ये आप रूप गोस्वामी जी का तो जानते ही हैं ना कथा। रूप गोस्वामी ध्यान कर रहे थे और वो ध्यान में देखे राधा रानी से कृष्ण ने कहा कि राधा रानी को कृष्ण ने कहा कि वो फूल तोड़ो, या जो भी कुछ था वो फूल तोड़ने की लाइन थी कृष्ण के लिए, तो वो पहुँच नहीं पा रही थी, तो कृष्ण उस डाली को नीचे कर दी। है ऐसे था ना, कुछ तो था ऐसा कि राधा रानी फूल चुनने जा रही थी और कृष्ण थे नहीं, दिख नहीं रहे थे, कृष्ण के लिए चुन रही थी, लेकिन कृष्ण उस डाली को नीचे कर दी, ऐसा कुछ था। और उसके बाद वो डाली को पकड़ी, इतने में वो, वो छोड़ दिए, तो राधा रानी ऊपर उठ, उठ गई। तो उस लीला का दर्शन रूप गोस्वामी कर रहे थे, तो जैसे आप लोग हंसे वैसे वो भी हंसने लग गए। और बाहर से कोई व्यक्ति जा रहे थे, वैष्णव जा रहे थे जो लंगड़े थे, और वो लंगड़ा लंगड़ा चल रहे थे, तो वो सोचे कि ये हम पर हंस रहे हैं, तो बुरा मान गए और तुरंत ही लीला दर्शन समाप्त हो गया। इतना स्ट्रिक्ट है, लीला दर्शन तुरंत समाप्त हो गया। तो बहुत उद्विग्न हो गया, बहुत प्रयास किए, लेकिन देखिए लीला आदि स्फुरित होता है भगवान की कृपा से, जबकि रूप गोस्वामी की कोई गलती नहीं थी। तो बाद में फिर वो सनातन गोस्वामी से विचार विमर्श किए, तो कहे ऐसा, ऐसा करो, सब भक्तों को बुलाओ प्रसाद के लिए, जो नहीं आया आएगा वही आपके प्रति कुछ क्रोधित है। तो फिर उनको मालूम चल गया व्यक्ति, तो सब आके रूप गोस्वामी जी प्रणाम करके माफी मांगे, और वह भी समझ गया अरे इतने बड़े महान वैष्णव के संग हमने ये गलती करी। उन्हें समझाया कि इस प्रकार से मैं ध्यान में था, मैं आप पर नहीं हंसा था, तो वह भी प्रणाम करके माफी मांग ले। ऐसा हो सकता है और उसका प्रभाव भी होता है। अरे तो ये तो बहुत बड़ी बात है, ये तो मतलब <laughs> इसका तो आप कंट्रोल अनजाने में कर जाओ, आगे की बात कम से कम जानबूझ के तो अपराध नहीं करना चाहिए ना। और अगर हो जाए और आपको लग रहा है कि मैंने कोई अपराध किया है या मेरी वजह से किसी व्यक्ति को दुख लगा है, तो क्षमा मांग लेना चाहिए, ठीक है।
आगे पढ़ते हैं। मैं कुछ देख लेता हूँ, कोई प्रश्न किसी भक्त का तो नहीं, क्योंकि ये, ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर कोई व्यक्ति हर भक्ति के सभी अंगों का अनुशीलन कर रहा है और अपने पूर्व संस्कारों के कारण अपराध करता है, ऑफ एंड ऑन, कभी करता है कभी नहीं करता है, तो what is the solution? Solution यही कि भक्ति करे। भक्ति बारंबार करने से सारे पूर्व के संस्कार नष्ट होते हैं और वो गलतियों को करने की प्रवृत्ति समाप्त होती है, और साथ साथ उनसे बचने का भी प्रयास करे भगवान की कृपा से। और क्या है, अगर कोई प्रभुपाद जी और उनके डिसाइपल के डिसाइपल को स्वीकार नहीं कर, करे और वो सोचे कि सिर्फ प्रभुपाद के ही एकमात्र ट्रू थे, अब जो उनके डिसाइपल के डिसाइपल सिर्फ पैसे के लिए सब ब्रेन वॉश कर रहे हैं और साथ में वो इंसान एक माला भी कर रहा है, तो क्या हरे कृष्ण महामंत्र काम नहीं करेगा? अच्छा प्रश्न है। वैष्णवों के प्रति उसकी आदर बुद्धि नहीं है और वो एक, एक माला जाप कर रहा है, तो <laughs> उसको जाप करते करते धीरे धीरे बुद्धि ठीक होगी, उसे वैष्णवों का संग प्राप्त होगा, तब वह समझ में आएगी। प्रभुपाद जी सही थे, ये प्रमाणित उससे होता है कि उनके डिसाइपल्स कितने सही हैं। ये डॉक्टर बहुत अच्छे हैं, इन्होंने किसी को ठीक नहीं किया है, लेकिन डॉक्टर बहुत अच्छे हैं। <laughs> डॉक्टर एक क्या अच्छे हैं, जब किसी को ठीक नहीं कर पाए तो डॉक्टर किस बात के अच्छे हैं। तो इस अश्रद्धालु लोग बहुत घूमते रहेंगे, आप उनके बारे में चिंता मत करिए, दूसरों के बारे में चिंता मत कीजिए, प्रश्न कीजिए कि आप क्या सोच रहे हो। अब एक माला करने वाले को क्या बोलेंगे, ठीक है कर रहा है, यही अंतर आ जाता है। देखो एक माला के एक नाम उच्चारण भी कर रहा है, निरपराध भाव से करेगा, तीव्रता में से प्रगति करेगा और इस प्रकार की भावना रखेगा, इसे तो पैसे कमाने के लिए कर रहे हैं, सभी लोग पैसे कमाने के लिए कर रहे हैं, सभी लोग पैसा कमाने के लिए कर रहे हैं, ऐसा थोड़ा ना होता है। ठीक है, एक प्रश्न पूछ रहे हैं, प्रेफरेंस किसको देनी चाहिए, जप या सेवा को? एक आध्यात्मिक प्रभुपाद जी बोलते हैं, the first instruction of the spiritual master is to take prasadam, chant 16 rounds. अपने गुरु, आप दीक्षित देवोटी हैं, प्रश्न कर रहे हैं, आपके गुरु महाराज को ने आपको पहले चीज क्या बोली थी? Follow the four regulative principles, ये बोला था ना दीक्षा में। चार से पहले सोलह सिखाया था, सोलह माला का जप, उसके बाद चार नियमों का पालन। ठीक है, एक प्रश्न यह भी आ गया कि अगर कोई व्यक्ति शरीर ही छोड़ दिया है तब उसका वर्णन आप आगे जीव गोस्वामी जी की टीका में देखेंगे, भगवान का नाम का आश्रय लेना चाहिए, क्या कर सकते हैं। तो कोई शरीर ही छोड़ दिया तब क्या कर सकते हैं। बहुत बार तो हम लोग अपने अज्ञान में अपराध करते हैं, तो वो भगवान भी जानते हैं, बुद्धू है, इसे पता ही नहीं क्या बोल रहा है, is not envious, लेकिन नया है इसे पता ही नहीं क्या बोल रहा है। वैष्णव भी माफ करते चलते जाते हैं, लेकिन sometimes we can be really envious.
ईर्षा से रहित होकर के, ईर्षा से युक्त होकर बोलने, वो बहुत डेंजरस। कभी कभी पता भी नहीं होता कि हम क्या बोल रहे हैं, मोस्टली ऐसा ही हो सकता है, तो वो अपराध तो कम लगता है, लेकिन जानबूझकर कलंकित करना ये बहुत बड़ा अपराध है, भगवान इसको सहन नहीं करेंगे। ठीक है, हमारा इंटेंशन अगर गलत ना हो एंड उनको बुरा लगे एंड माफी मांग भी लें तब भी माफ ना करें तो क्या तब भी अपराध लगता है? तब भगवान का नाम का आश्रय लेना चाहिए। देखिए, एक प्रॉपर वैष्णव अगर है कोई तो फिर वह आपके अपराध को माफ कर देगा अगर आप ईमानदारी से माफी मांगते हैं। बड़े बड़े अपराधों के प्रति माफी मांग, वो माफ कर देते हैं, वो ध्यान नहीं देते उस बात, उनके उनके हृदय में इस प्रकार का स्थान ही नहीं है अपराध लेने के लिए। भगवान लेते हैं ये बोला जा रहा है। वैष्णव जो सच्चा वैष्णव वो अपराध नहीं लेता है, भगवान अपराध लेते हैं। आर एबल टू फॉलो? ये नाम अपराध है। अपराध किसके प्रति हो रहा है? वैष्णव के प्रति। लेकिन क्या बोला जा रहा है? नाम अपराध। भगवान नाम प्रभु बुरा मानते हैं। आप समझिए, मैं एक उदाहरण दे रहा हूं। एक बार बोट फेस्टिवल, सच्ची घटना थी, मैंने कोई, मेरा अपराध का कोई भावना नहीं था, वो व्यक्ति का शक्ल भी जानता नहीं, बाहर से कोई व्यक्ति आए हुए थे, वो बैठे हुए थे अपने बच्चे की गोदी में लेकर के, तो भीड़ के कारण मैं बैठ रहा था, तो शायद मैं उनके बच्चे के पांव के ऊपर बैठ गया था, वो बच्चा तो रोने लग गया, स्वाभाविक सी बात है, एक क्षण के लिए, एक क्षण के लिए हुआ, तुरंत वो गर्म हो गया, वो देखा नहीं साधु था क्या था, तुरंत गुस्सा हो गया, क्या है देखते नहीं है बच्चा है ये वो इत्यादि। तो मैं देखा शिक्षा लिए, देखो मैंने उसके प्रति कोई अपराध नहीं किया और उसके बच्चे के प्रति भी अपराध नहीं करना चाहता था, वो तो एक अनजाने में गलती हो गई, फिर भी वह कितना क्रोधित हो गया। तो अपराध उस व्यक्ति के प्रति नहीं हुआ था, उसके बच्चे के प्रति हुआ। तो देखिए यहाँ पे भले अपराध वैष्णव के प्रति हो रहा है, लेकिन अपराध भगवान का नाम ले रहा है, नाम प्रभु अपराध ले रहा है। सर ओके, पूछना चाहते हैं? यस पूछिए, माइक पे पूछिए। हाँ बोलिए।
हरे कृष्ण प्रभु। कई बार क्या होता है कि कोई सामने वाला व्यक्ति गलती कर रहा है और उसको सभी देख रहे हैं और हमारा दायित्व, हमें दायित्व दिया गया है उसकी गलती, चाहे
हम्म हाँ, तब आपको बोलना होगा, तब नहीं, तब नहीं बोलना तो पाप लगेगा।
और चाहे प्रभु जी कई बार क्या होता है वो सीनियर होता है, मा, मा, मा,
सीनियर हो ऐसे मतलब नहीं है, अगर आप आधिकारिक पोजीशन पे हैं तो आपको बोलना पड़ेगा, लेकिन अब बोलने का भी तरीका होता है, बोलने का भी तरीका होता है। मान सीनियर्स को आप बहुत, उसमें बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन हो जाएंगे, क्या बात बोलनी है, कैसे बोलना है, क्या आपको वाकई लग रहा है वो गलत है, इत्यादि इत्यादि, वो उसे बहुत कॉम्प्लिकेशन हो जाता है। बहुत बार चुप भी रहना पड़ता है, वो उसके लिए बहुत डिटेल में चला जाएगा। लेकिन कम से कम व्यक्ति, यहाँ जो बात हो रही, कम से कम व्यक्ति कलंक, कलंकित ना करे। डिटेल्स मैनेजमेंट, मैनेजमेंट तो मतलब ही अपराध <laughs> तो मैनेजमेंट तो अपराध का मतलब है ही, लेकिन वो डिटेल्स की बात अलग है, वहां पे एटिकेट्स आ जाएंगे, बहुत सारी बातें होंगी, लेकिन कम से कम कलंकित नहीं करना चाहिए किसी बात।
ठीक है? हाँ तो वही जो ब्रह्मचारी संन्यासी लोग हैं ना, वो जो लगे हुए हैं पूरा जम के हरिनाम के प्रचार में, बस उन्हीं का अपराध नहीं करना है। कई बार इसको अनुवाद किया जाता है कि जो महाभागवत हैं, जिन्होंने नाम के जीवन प्रचार में अपना समय लगा, पूरा जीवन लगा दिया, उनका निंदा नहीं करनी चाहिए। तो आदमी इसे ट्रांसलेट करता अच्छा जो महाभागवत का नहीं करना तो ये अमित, ये तो ना महाभागवत है। माथुरे शरीर तो अभी नया भी दीक्षा हुई, इसका तो अपराध किया जा सकता है, अभी महाभागवत होना तो भागवत नहीं हुआ है, महाभागवत के बाद अभी तो अभी तो ये प्रभु जी के कैंप में आया है, अभी तो ये प्रभु जी कहलाने के लिए हुआ है, अभी तो उससे पहले तो भक्त था, ये भक्त थे। तो ये सब भी नहीं सोचना चाहिए। हर अब देख रहे हैं कोई भी भक्त है, भक्ति कर रहा है तो कहीं ना कहीं वो हरिनाम का प्रचार में लगा है कि नहीं, अपने आचरण के द्वारा किसी को बताता है, एक व्यक्ति को भी प्रचार कर रहा है तो बहुत बड़ा प्रचार है कि नहीं। Is it okay? चाहे वो माता जी हो, चाहे प्रभु जी हो, चाहे कोई भी हो, हमें किसी की निंदा नहीं करनी चाहिए। This is very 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 important. ठीक है, ओके, अगला देखते हैं। दूसरा अपराध है भगवान के पवित्र नाम को संसारी ख्याति के रूप में देखना। भगवान समस्त ब्रह्मांड के स्वामी हैं, ब्रह्मांडों के स्वामी हैं, अतएव वे विभिन्न स्थानों में विभिन्न नामों से जाने जा सकते हैं, किंतु इससे भगवान को किसी तरह की किसी तरह पूर्णता सिद्ध नहीं होती। भगवान के लिए प्रयुक्त कोई भी नाम शब्दावली अन्य किसी भी नाम जैसी पवित्र है, क्योंकि वे सभी भगवान के निमित्त हैं। ऐसे पवित्र नाम भगवान के ही समान शक्तिशाली होते हैं और सृष्टि के किसी भी भाग में भगवान के किसी एक स्थानीय तौर पर परिचित नाम का कीर्तन करने तथा भगवान की महिमा के गायन करने में कोई रोक टोक नहीं है। सारे नाम कल्याणप्रद हैं और मनुष्य को चाहिए कि ऐसे नामों में भौतिक व्यापारिक वस्तु की तरह भेदभाव नहीं समझे। नाम नाम आकारी बहुधा निज सर्वशक्ति। भगवान ने अपने नामों में सारी शक्ति दे रखी है, जिसको भगवान का जो नाम पसंद आ रहा है वह उच्चारण करे। किसी को राम नाम पसंद है, राम राम बोल रहा है। हम लोग हरे कृष्ण मंत्र करते तो हरे कृष्ण मंत्र करे, ए, ये तो ओम नमो भगवते वासुदेव कर रहा है, ये इतना इतना अच्छा नहीं है, ये सब फिर अपराध हो जाएगा। ये जो अपराध का प्रभुपाद जी एक डेफिनेशन बता रहा है। मान लीजिए मुसलमान लोग हैं तो उन लोग के भी निन्यानवे नाम है अल्लाह के, तो अगर वह उच्चारण करना तो ठीक है, क्या दिक्कत है। जो प्रमाणिक नाम भगवान के बताए गए हैं उसका उच्चारण कोई कर रहा है तो वो ठीक है। डज that make sense? उसकी निंदा नहीं करनी चाहिए, वह भी दिव्य है। हाँ, यह भी शास्त्र का वर्णन है कि सारे भगवान के नामों में भगवान कृष्ण का स्वयं का कथन है कि सर्वश्रेष्ठ नाम है भगवान कृष्ण, कृष्ण सर्व आकर्षक। ये संदर्भ में शायद कृष्ण संदर्भ से जीव गोस्वामी जी उद्धृत करते हैं, भगवान का वचन। लेकिन फिर भी अगर किसी को नारायण नाम अच्छा लगता है तो नारायण बोले, वासुदेव नाम अच्छा लगता है वासुदेव नाम बोले, is it okay? ठीक। ये एक आ, है दूसरे अपराध के बारे में, और अन्य अपराध उसके बारे में और भी टीका में आप आगे पढ़ेंगे। तीसरा अपराध है प्राधिकृत आचार्य या गुरु के आदेशों की उपेक्षा करना। ये बहुत महत्वपूर्ण है। प्रभुपाद देखो कैसे अनुवाद कर रहे हैं, प्राधिकृत गुरु। अब जो गुरु कह रहा है कि भगवान निराकार है, उसकी तो तुरंत उपेक्षा कर देनी चाहिए, बहुत लेट हो गया है अगर नहीं किया तो। ऐसे गुरुओं के चक्कर नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन जो प्रामाणिक भक्त हैं, वैष्णव हैं, जिनके आपसे, जिनसे आपने दीक्षा प्राप्त करी है, शिक्षा ले रहे हैं, उनकी अवमानना करना ये गलत है। और देखिए, शिक्षा दीक्षा गुरु में भेद नहीं होता है। ऐसा नहीं कि दीक्षा गुरु बोल रहे हैं आपको कि सोलह माला जप करो, शिक्षा गुरु बोले नहीं मत करो, तो काहे के शिक्षा गुरु? डजंट मेक सेंस। दीक्षा गुरु बोला जप करो, जप करने के लिए बोला है कि नहीं? और शिक्षा गुरु बोला नहीं जप मत करो, कुछ और करो, ध्यान लगाओ। मैं एक, एक बहुत नेगेटिव बात बोल रहा हूँ, इन द सेंस ऐसा कोई <laughs> बोलता नहीं है। तो ऐसे गुरु को हम बात नहीं स्वीकार करेंगे। प्रभुपाद जी के, देखो प्रभुपाद जी हम सबके कॉमन शिक्षा गुरु हैं और चीजें बड़ी क्लियर बताई हैं प्रभुपाद जी ने। सोलह माला का जप करना, चार नियमों का पालन करना, भगवान की सेवा करना, एकदम क्लियर है। पता नहीं कैसे लोगों को क्लियर नहीं समझ में आता है। Is it clear? First instruction of the spiritual master is to, Mathureshwar Prabhu clear करो, chant 16 rounds of Hare Krishna mantra. ये इस्कॉन के लिए हम अप्लाई कर रहे हैं, एकदम क्लियर है, अब इसमें कोई किच किच नहीं है। First instruction means to do it first as a first priority. जो करेगा वो सुखी रहेगा। सबको क्लियर हो गया यहां तक? तो पहला उपेक्षा करना तो यही हुआ कि सोलह माला की नहीं कर रहा है। सोलह माला नहीं करना, ये जो लोग दीक्षित है पर्टिकुलरली, वह गुरु की अवज्ञा भी है। और ऐसा मत सोचिएगा कि दीक्षा लेने के बाद सोलह माला ऑटोमेटिक हो जाता है। हमको दीक्षा लिए कितना हो गया, 2010, बारह साल तो हो गया है, ऑटोमेटिक नहीं हुआ है, <laughs> साथ साथ में नहीं चल रहा है, अपने आप नहीं हो जाता है। बहुत मारा मारी करनी पड़ती है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है, तब होती माला रोज कमिटमेंट के साथ। What do you Mathureshwari Prabhu, दीक्षा के बाद तो ऑटोमेटिक माला हो रही होगी नहीं? अच्छा, आप एडवांस नहीं। जय वृंदा माता जी, आपका भी तो दीक्षा के बाद ऑटोमेटिक माला हो रहा है नहीं? और किसका नहीं? और किसका दीक्षा हुआ? रामकृष्ण प्रभु का तो बिल्कुल हो रहा होगा ऑटोमेटिक, एकदम सांस सांस में। <laughs> ठीक है, तो ऑटोमेटिक कुछ नहीं होता है, आपने कमिटमेंट लेना पड़ेगा। श्याम सुंदर, आपका ऑटोमेटिक होने लग गया क्या? <laughs> नहीं, तो कुछ कुछ <laughs> कुछ नहीं होता ऑटोमेटिक। खूब भजन। हरिप्राण, आपका तो हो गया ना? नहीं। आत्मनिवेदन प्रभु, तो ऐसा कुछ नहीं है, दीक्षा के बाद और गंभीरता से करना होता है।
कुछ लोग सोचते दीक्षा ले लिया, अब <laughs> विल रिलैक्स नहीं हो और गंभीरता से भजन करना होता, ठीक है। तो फिर उसके बाद नहीं तो गुरु की अवज्ञा भी अपराध भी लग जाएगा, ठीक है। चौथा अपराध शास्त्रों को या वैदिक ज्ञान को कलंकित करना, ये सब ठीक नहीं लिखा है, ये सब ठीक, एक नाम से सारे पाप कैसे कष्ट कट सकते हैं, तो ये नाम अपराध भी है और ये शास्त्रों को भी इस प्रकार से कलंकित अवमानना है, अश्रद्धा रखना इस प्रकार से। और इसका वर्णन भी आएगा, नास्तिक लोगों की बातों को सुनना, स्वीकार करना, यह भी अपराध है, ठीक है। पांचवा अपराध, भगवान के पवित्र नाम को अपनी संसारिक गणना के अनुसार परिभाषित करना। भगवान का पवित्र नाम भगवान से अभिन्न है और मनुष्य को चाहिए कि भगवान के पवित्र नाम को उनसे अभिन्न समझे। हाँ, संसारिक गणना के अनुसार परिभाषित करना, हरि नामनी कल्पनम, अर्थवाद का आरोप करना। हम्म। छठा अपराध, हाँ ये जैसे भाई अब आम आम करने से आम थोड़ा ना जाते, ये संसारिक व्याख्या हुई कि नहीं? तो राम राम करने से राम बताएँगे क्या? तो ये संसारिक व्याख्या हुई। लेकिन आध्यात्मिक व्याख्या है कि हाँ, अचिंत शक्ति से भगवान का नाम भगवान से भिन्न है, तो राम बोलने से हम भगवान के संपर्क में आते हैं। तो ये गुरु से सुन करके समझना चाहिए, सामान्य लोगों की बात नहीं समझनी, स्वीकार करनी चाहिए। जिस तरह से प्रभुपाद बता रहे हैं हम वैसे समझने का प्रयास कर रहे हैं। छठा अपराध है, प्रभुपाद इन अपराधों को भी अलग अलग जगह थोड़ा थोड़ा अलग तरह से बताते हैं, will try to understand that way. छठा अपराध है पवित्र नाम की मन मानी व्याख्या। न तो भगवान काल्पनिक हैं और न ही उनका पवित्र नाम काल्पनिक है, किंतु कुछ ऐसे अल्पज्ञ हैं जो भगवान को पूजक की कल्पना मानते हैं और इस तरह उनके पवित्र नाम को काल्पनिक समझते हैं। ऐसे भगवान नाम जापक को पवित्र नाम के कीर्तन में वांछित सफलता प्राप्त नहीं हो सकती। जरा ध्यान दीजिएगा, वो नाम उच्चारण कर रहा है लेकिन ये सोच रहा है कि अभी बना लिया क्या नाम, ये राइमिंग अच्छी है, हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 रामा हरे रामा राम राम, अच्छा है, अच्छी तुकबंदी है, गाने वाने में अच्छा लगता है और बढ़िया है। तो अब ये देख रहे हैं कि लोग जाप तो कर रहे हैं लेकिन श्रद्धा कैसी कैसी अलग अलग प्रकार की है, बड़ा डेंजरस है ये।
वो सोच रहा है कि कई इस प्रकार के लोग होते हैं, कोई भी मंत्र आप जपिए। कली का मंत्र, कली मतलब काली का मंत्र, कली का नहीं सॉरी <laughs> काली का मंत्र जपें, शिव जी का जपें, दुर्गा जी का जपें, हनुमान जी का जपें, हरे कृष्ण जपें, सब बराबर है। उनके लिए सब कुछ माया है तो यह भी माया है। बस सतोगुण की वृद्धि करेगा, एक दिन आप सब अविद्या नष्ट होगी और आप समझ जाएँगे, सब बराबर। तो यह भगवान के नाम पर बहुत बड़ा अपराध है। भगवान के नाम को माया समझना या माया का विकार समझते हैं, माया का प्रकट, माया का प्रोडक्ट समझना, ये भगवान के नाम के प्रति वैसे ही बहुत बड़ा अपराध है। जैसे भगवान के प्रति सबसे बड़ा अपराध यह है कि भगवान के स्वरूप को मायिक मानना। भगवान का स्वरूप दिव्य है, उसी प्रकार से भगवान कृष्ण का नाम भी दिव्य है। ओके? या कृष्ण का अर्थ काला, <laughs> इस तरह से व्याख्या करना जिससे नाम की महिमा नहीं प्रकाशित हो रही। कृष्ण का अर्थ काला होता है, लेकिन केवल कृष्ण का अर्थ काला नहीं होता। कृष्ण कृषि भूवाचक शब्द णच निवृत्तिवाचक तयोर ऐक्यो पर तयोर ऐक्यो पर ब्रह्म तयोर ऐक्यो पर ब्रह्म विधीयते। एक शब्द भूल रहा हूं, तयोर ठीक है। तो जो क्री शब्द है वो सत्तावाचक है और ण च निवृत्तिवाचक, ण च निवृत्ति अर्थात परम आनंद का वाचक है। तो कृष्ण ण कृष्ण का अर्थ है जिनकी सत्ता ही आनंदमय है, उसको कृष्ण कहते हैं। इसलिए परब्रह्म को कृष्ण शब्द से अभिधीत कहा जाता है। अभिधीत मतलब उसको कहा जाता है, बोला जाता है। तो ये है प्रमाणिक व्याख्या। अब ये कृष्ण मतलब काला, कृष्ण मतलब ये वो व्याख्या करने से तो भगवान का नाम, भगवान की महिमा नहीं स्पष्ट हो रही है। इस तरह की काल्पनिक व्याख्या नहीं करनी चाहिए। सातवां अपराध है पवित्र नाम के बल पर जानबूझकर पाप करना। शास्त्रों में कहा गया है कि केवल भगवान नाम के कीर्तन से समस्त पाप कर्मों के प्रभावों से छूटा जा सकता है। जो व्यक्ति इस दिव्य विधि का लाभ उठाता है और उस उम्मीद से पाप करता जाता है कि भगवान के पवित्र नाम के जप से पापों के प्रभाव निरस्त होते रहेंगे, तो वह पवित्र नाम के चरणों पर सबसे बड़ा अपराधी है। ऐसे अपराधी शुद्धि की किसी भी संस्कृत विधि से अपने को शुद्ध नहीं कर सकते। दूसरे शब्दों में, भले ही भगवान के पवित्र नाम के जप के पूर्व कोई पापी हो, लेकिन भगवान के पवित्र नाम की शरण ग्रहण कर लेने पर और प्रतिरक्षित बन जाने पर मनुष्य को चाहिए कि वह इस आशा से पाप करने से विलग रहे कि यह पवित्र नाम जप उसकी रक्षा करेगा। इस पे हम थोड़ा चर्चा करेंगे। देखिए, यह सब लोग अनुभव कर रहे हैं कि नाम जाप करने से पाप कम तो हुए हैं, लेकिन पाप करने की प्रवृत्ति तुरंत नष्ट नहीं हुई है। कुछ न कुछ इंद्रिय तृप्ति में जीव पड़ा रहता है।
लेकिन व्यक्ति संघर्ष कर रहा है तो वह अपराध नहीं है, वह पापों से बचने का प्रयास कर रहा है, वह दुखी हो जाता है अगर पाप में प्रवृत्त हो रहा है और उसकी उसकी जो प्रवृत्ति है वो क्रमशः कम होती जा रही है तो वह अपराध के क्षीण होने का लक्षण है। बहुत ध्यान सुनना होगा। लेकिन अगर पाप करने की प्रवृत्ति बढ़ रही है और ये भावना बढ़ रही है कि अरे हम क्या दिक्कत है, हम पाप कर सकते हैं और ये हरे कृष्णा बोल देंगे, जन्म कोटि अहंसामपि, तो इस प्रकार की प्रवृत्ति से किया गया पाप वो पाप नहीं, वो अपराध हो जाता है और वो इस पाप से दसियों करोड़ों गुना अधिक मतलब उसका शक्ति होती है। मैं भाई उसको गोली मार देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, हरे कृष्णा कर लेंगे। लिखा तो है ना, भाई को मारने वाला, पिता को मारने वाला, सबका, सबकी धुलाई हो जाती है, सारे पाप धुल जाते हैं। तो ये एटीट्यूड का बड़ा गेम है, यानी कि हम भगवान के नाम को अपने पाप में सानने का प्रयास कर रहे हैं। कि कोई भी अच्छे व्यक्ति हमारे गलत कार्यों में सहायता नहीं देना चाहेगा। तो यहाँ बोला गया है कि, कि उसकी किसी और प्रक्रिया से शुद्धि नहीं होगी, मतलब उसको नाम का ही आश्रय लेना पड़ेगा और जो गलत किए हैं उसका पर उसको भोगना भी पड़ेगा और फिर वह आगे शुद्ध होगा तब वह प्रगति कर पाएगा। We have to be very careful about this. लेकिन आप जानते हैं कि ऐसा नहीं है कि कोई नाम एक बार बोला तो उसके तुरंत वासना समाप्त हो जाती, तो हो सकता है उसे गलती हो। भाई जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति सौ शराब पीता था, सौ मतलब सौ, सौ नहीं बोलना चाहिए, like every day he was drinking, मान लो कोई शराब पी रहा है तो अब वो सौ दिन मान लो पीता था तो सौ दिन से उठ करके अब वो तीस दिन में पी रहा है। ऐसे कर लीजिए हफ्ते में रोज पीता था तो हफ्ते में एक बार पी रहा है, ये मान लो चार पे आ गया, तो कुछ कम हो रहा है कि नहीं वासना? चार से फिर एक पे आ रहा है और धीरे धीरे वह जीरो भी हो जाएगा, और हो सकता है फिर फिर महीने में एक बार हो जाए। तो भोग की वासना से वासित तो बद्ध जीव है ही, तो तुरंत वासना वासना रहेगी तो इच्छा रहेगी तो व्यक्ति कुछ कार्य कर भी बैठेगा, लेकिन प्लान करके कर रहा है तो ये अपराध है। क्या हम अब पाप तो कट ही जाएँगे तो क्या आप दे दारू दे दारू पिए, दारू के उपलक्षण से किसी भी बने पाप को लेना चाहिए। Does that make sense? ये सबको समझ में आ रहा है सातवां नाम अपराध, ये बहुत महत्वपूर्ण है समझना, क्योंकि पहले नाम अपराध और सातवें अपराध के लिए व्यक्ति को भोगना पड़ेगा। देखिए फिर वही बात है, किसी ना, नाम उच्चारण से सारे अपराध भी कटते हैं, ये बात भी क्लियर है। लेकिन अब हम वो ठीक है, वो वैष्णव की निंदा कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, हरे कृष्ण मंत्र तो है ही हमारे पास। आप देख रहे हैं एटीट्यूड गड़बड़ हो गया कि नहीं, उसको थप्पड़ मार देंगे, कुछ कुछ कर देंगे, अब माफी मांगने की जरूरत नहीं है, अब अपना हरे कृष्णा करें, परफेक्ट हो जाएगा। परफेक्ट नहीं होगा।
परफेक्ट नहीं होगा। एटीट्यूड का बहुत बड़ा गेम होता है भाई, बहुत बड़ा गेम। सारा गेम तो एटीट्यूड का ही है। और अब अगर अपराध से नहीं बचेंगे तो फिर इसी प्रकार की प्रवृत्ति और बढ़ती चली जाएँगी। ये इस सबको समझ में आ रहा है? इसमें कोई प्रश्न किसी भक्त का हो तो you have a question, please give the mic to her. ये, ये बात समझना होगा। सातवां नाम अपराध जल्दी समझ में नहीं आता है, बहुत इजी लगता है कि कब हमने प्लान किया है, कब हम प्लान नहीं कर रहे हैं। जो व्यक्ति प्लान करके पाप नहीं करता है उसको पाप करना बोरिंग लगता है एकदम, ये बात है। वो अनर्थ निवृत्ति में होता है कि कभी इंद्रियों से दबा देती हैं और कभी इंद्रियों को जीत लेता है। तो ऐसी अवस्था में अगर वो भोग में प्रवृत्त भी है तो वो हे मान करके वो भोग कर रहा है। अब आप प्रश्न करेंगे, अरे जब उसको बोरिंग लग रहा है तो वो भोग में क्यों प्रवृत्त है? ये नहीं देखने का सामर्थ्य होता है, इसलिए वैष्णव को कलंकित मत कीजिएगा। आप लोग, मैं पढ़ा चुका हूं 6.2.9-10, वहां लिखा है कि परीक्षित महाराज कह रहे हैं कि जब लोग प्रायश्चित करने के बाद दोबारा पाप क्यों करते हैं तो प्रायश्चित का क्या मतलब है? लेकिन वो ये नहीं बोल रहे हैं कि भक्तों से भी दोबारा पाप हो जाता है तो भक्ति करने का क्या मतलब है। और इसीलिए यमराज जी बोले हैं स्यात् पातकम, कदाचित भक्त से पाप हो जाए तो हरि उरुगायवाद, भगवान का नाम उच्चारण करता है वही शुद्ध कर देता है उसको। स्यात् पातक मतलब पाप करने की प्रवृत्ति नहीं है, लेकिन भगवत इच्छा से पूर्व के संस्कार के कारण वो कुछ गलत कर रहा है। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? डोंट मेक जजमेंट्स इमीडिएटली कि किसी भक्त से कुछ गलती हो रही, वो अंदर कितना संघर्ष कर रहा है वो आप नहीं जानते हैं। वो देखिए जो सोलह माला जप कर रहा है उसमें भी ऐसा नहीं कि माया तुरंत छोड़ देगी, माया तो सारा फोकस ली हुई उसके ऊपर, और उसको पता है कि उसको पहले क्या अच्छा लगता था। You know what, she knows, she is our aunty, <laughs> उन्हीं के गोदी में हमारा जन्म हुआ है, तो she knows कि किसको क्या पसंद है, और वो उसके सामने लाएगी तो प्रभावित हो सकता है व्यक्ति। हर एक का अलग अलग है। अब हम लोगों को चूड़ी वूड़ी में कोई इंटरेस्ट नहीं, <laughs> ऑब्वियसली इज इट नॉट, चूड़ी लिपस्टिक इसमें साड़ी इसमें तो प्रभु जी का कोई इंटरेस्ट नहीं होगा ना, है कि नहीं? तो हो सकता है कोई माता इससे प्रभावित हो जाए। हमारे एक बात बता रहे थे, उनको क्रिकेट में बहुत रुचि थी, <laughs> वो क्रिकेट कहीं देख लेंगे तो कुछ क्षण के लिए वो प्रभावित हो जाएँगे भाई कि ये क्या है। मैं इसलिए बोला था कि जीव तो है ना सभी इसमें, कॉन्शियस जीव है, कौन व्यक्ति किससे आकर्षित होगा वो तो उसकी संस्कार पर निर्भर करता है। भाई जैसे हमने कभी, हम कोई अहंकार में नहीं बोल रहे हैं, बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्होंने कभी शराब नहीं पी है कि नहीं, तो आप लोग कभी अपने काउंसलर को नहीं पूछेंगे प्रभु ये शराब पीने की तलब बहुत लग रही है, ऐसा अभी कभी आया? कभी आया ही नहीं। लेकिन सोचता दही पसंद हो, अच्छा दही पीना कोई <laughs> कोई पाप नहीं है। मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं, दही मतलब आपकी इंद्रिय तृप्ति, योर सेंस ग्रेटिफिकेशन।
तो अब हर एक का इंद्रिय तृप्ति अलग अलग है ना, जैसे मैं सुनते हैं किसी को फिल्मी गाने सुनने अच्छे लगते हैं, ये सब परेशानी प्राय मुझे आज तक कोई बोला नहीं है, तो ये सब प्राय नहीं होता, किसी एक की हो सकती है, तो उसके लिए माया है कि नहीं? किसी को धन कमाने में बहुत आसक्ति होगी, और तो ये सब एग्जैक्टली पाप नहीं कह सकते आप, लेकिन आसक्ति तो है ना, और हो सकता है उसके लिए कुछ गलत कार्य भी करते हो। और सबसे बड़ी आसक्ति तो स्त्री संग आदि में है। तो मैं खाली बोल रहा हूं कि इस बात को थोड़ा समझिएगा कि कोई व्यक्ति न चाहते हुए अगर पाप में प्रवृत्त हो गया तो उसको वो एंजॉय नहीं कर रहा है। अब मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं ये बात, तुरंत जजमेंट नहीं पास कर दीजिएगा कि वो व्यक्ति नाम अपराधी ही है। Is it getting clear with every devotee here? और अपनी तरफ से हमें अपने को प्रयास करना चाहिए कि हम लोग इस प्रवृत्ति से दूर रहें, बल्कि भगवान से प्रार्थना करना चाहिए कि भगवान हमारे हृदय में ये नाम अपराध नहीं टिके। दश अपराधे ये ना हृदय ना पाशे, कृपा करी महाप्रभु माजी नाम रसे। तो एक बात होगी, इतनी अपराध की चर्चा हो रही है, फायदा क्या होगा? अपराध से बच करके नाम उच्चारण करेंगे तो प्रेम में की तरंगों में नाचेंगे, गाएंगे, आनंद लेंगे। इसलिए चर्चा इतना विचार हो रहा है इसके ऊपर। ओके? यहाँ सातवें नाम अपराध के बारे में कोई प्रश्न है तो आप टाइप भी कर सकते हैं, और आप कोई पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं। यस माता जी।
प्रभु जी, मुझे पाप और अपराध में थोड़ा डिफरेंस क्लियर करना।
देखिए, पाप है धूली के समान। जैसे मान लीजिए शरीर पे कोई धूली लग जाए तो उसे करेंगे वो उड़ जाती है, लेकिन अपराध जो है वह भक्ति से ही दूर कर देता है व्यक्ति को, भक्ति से विमुख कर देता है। जन्म कोटि अहंसामपि, पाप के हरे कृष्ण खत्म। लेकिन अपराध भगवान की भक्ति से दूर कर देता है व्यक्ति। अपराध जानते हैं ना, राधा रानी, अपराध, अप मतलब दूर, तो भक्ति से ही दूर कर देता है। आप ये नहीं देखते कि बहुत सारे लोग भक्ति में आते हैं, फिर अब ऐसा हो जाता है कि वो माला उठाना भी नहीं चाहते। ऐसा क्यों होता है? आप मिले ऐसे कुछ लोगों से, माला उठाना भी नहीं चाहते हैं वो, दीक्षित होने के बाद भी माला उठाना नहीं चाहते। ऐसा क्यों? ऐसा क्या हो गया? कभी किसी कथा को सुनना भी नहीं चाहते, ऐसा होता है। डरना नहीं। अब देखिए विषय आ रहा है तो इसलिए बोल रहा हूं, अपराध के कारण ऐसा होता है। एक कहानी सुनना चाहेंगे, आज समय थोड़ा कम है, मैं भी हम क्वेश्चन फिर कल ले लेंगे, लेकिन ये बहुत अच्छी कहानी है। आ, मैं समझता हूँ राधा कुंड में ही घटित हुई थी। रूप नारायण नाम था शायद उस व्यक्ति का, जहां तक मुझे याद है। मुझे नाम, मुझे हो सकता है मैं नाम, नाम, नाम छोड़ दीजिए, नाम क्या मुझे भूल रहा हूं, लेकिन वो है कथा कर रहे थे और उसमें एक महान वैष्णवी आई जिनके मुख से हरि नाम कभी रुकता नहीं था। क्या नाम था? कृष्ण ठाकुरानी, मुझे मैं भूल रहा हूं क्या नाम है, लेकिन उनके मुख से निरंतर नाम होता रहता था, वो करती नहीं थी, वो रुकते ही नहीं था नाम। तो वो भागवत में बैठी थी और बोलते जा रही थी, बोलते थे उन मतलब बहुत धीरे धीरे बोल रही थी, ऐसा नहीं तो उनके क्लास में डिस्टर्ब हो रहा, लेकिन उन्होंने देख लिया कि उनका मुख चल रहा है। तो उनको बहुत ज़ोर से डांट लगाया कि आप कथा में हरिनाम क्यों कर रही हैं? तो उन्होंने कहा, देखिए, मैं, मुझे इससे आपकी कथा सुनने में कोई दिक्कत नहीं, मेरी वाणी, मेरी जीभ रुकती ही नहीं। वो भगवान सीधे स्फुरित हो रहे थे, वो एक अलग स्तर ही हरिनाम का, क्या नाम है भूल रहा हूँ। तो इस प्रकार से उनके प्रति अपराध करने से यद्यपि वह प्रमाणिक रूप से कथा भी कह रहे थे, बहुत विरक्त थे, वह उनका भक्ति से पतन हो गया। So you have to be very careful. नाम भूल रहा हूँ, क्या नाम था मैं? कृष्ण ठाकुरानी तो उनका नाम था माता जी का, और प्रभु जी का नाम क्या था जो बोले थे? मुझे नहीं, जो भी नाम रहा हूँ मैं <laughs> गलत नाम नहीं बोलना चाहता हूँ, फिर अपराध हो जाएगा। <laughs> लेकिन रूप नारायण नाम हमको पता नहीं था कि नहीं, हमको उनको नहीं पता था नाम। नाम क्या है हम भूल रहे हैं, लेकिन नाम ऐसे कुछ था। सो, ठीक है, ओके। अब बाकी प्रश्नों को उत्तर मैं अभी इसके बाद में दूँगा। तो ये समझ में आ रहा है सातवें अपराध के बारे में? आप प्रैक्टिकली देखेंगे कि अगर आप जब बड़ी गंभीरता से कर रहे हैं तो भोग की प्रवृत्ति बड़ी तीव्रता से नष्ट होती है और उसके प्रति टेस्ट गायब हो जाता है। यद्यपि आप उसके मतलब मान लो उसमें प्रवृत्त हो भी गया व्यक्ति तो उसका क्या है, so that is that is how there. वो किसी तरह का हो सकता है, सोने के प्रति आसक्ति हो सकती है, आहार निद्रा भय मैथुन में किसी के प्रति भी आसक्ति हो सकती है, और वो है बड़ी तीव्रता से कम हो जाती है। लेकिन मेन चीज है गंभीरता से नाम जप करेगा, ठीक है। आठवां अपराध है भगवान के पवित्र नाम तथा उसकी जप विधि को किसी भौतिक शुभ कर्म के तुल्य समझना। भौतिक लाभ के लिए अनेक प्रकार के शुभ कर्म हैं, लेकिन पवित्र नाम तथा इसका जप केवल पवित्र शुभ सेवा नहीं है। निसंदेह पवित्र नाम पवित्र सेवा है, लेकिन इसका उपयोग ऐसे कार्यों के लिए नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि पवित्र नाम तथा भगवान एक ही सत्ता है। अतएव पवित्र नाम को मानवता की सेवा में नहीं घसीटना चाहिए। भाव यह है कि परमेश्वर परम भोक्ता है, वह ना तो किसी का सेवक है ना ही आदेश पालक है। इसी प्रकार चूँकि भगवान का पवित्र नाम भगवान से भिन्न है, अतएव पवित्र नाम का उपयोग निजी सेवा के लिए नहीं किया जाना चाहिए। देखिए, जगत में लोग पुण्य कार्य करते हैं कुछ भौतिक लोग वस्तुएँ इत्यादि प्राप्त करने के लिए, तो यह सोचना कि भगवान का नाम भी इसी प्रकार से है, तो यह उचित नहीं है। ठीक है। धर्म, व्रत, त्याग आदि साम्य, इनसे साम्य करना कि भाई और भाई जैसे और धर्म कर्म है उसी प्रकार से नामोच्चारण भी है, यह करना बहुत बड़ा अपराध है। सुना आपने, फिर से बोला जाए, एक कृष्ण नाम यदि कोटि अश्वमेध सम, से तो पाषंडी तारे दंडे तार यम, ऐसे कर कुछ है श्लोक कि कोई कह रहा है कि एक बार कृष्ण बोलना बड़ा अच्छी चीज़ है भाई, बहुत अच्छी चीज़ है। क्या कितनी अच्छी चीज़ है? एक करोड़ अश्वमेध यज्ञ के बराबर इसका पुण्य आपको मिलता है। तो यमराज जी आओ बेटा, आओ तुम इधर आओ। <laughs> भगवान के नाम की महिमा बता रहे ना, तुम्हारी महिमा हम निकालते हैं आप। तो उसके बाद यमराज जी पिटाई करते कि तुम भगवान के एक नाम को एक करोड़ अश्वमेध यज्ञ से कल्पना कर रहे हो तुलना कर रहे हो। समझ नहीं आता। एक करोड़ अश्वमेध यज्ञ करने के बाद भी भगवत प्रीति नहीं होगी और नाम उच्चारण करने से भगवत प्रीति उत्पन्न होती है। अब आप सोच रहे हैं कि हम लोग को सोलह माला अगर हम निरपराधिक करें तो क्या हमारी सिचुएशन हो जाएगी? निरपराधिक करें तो। बारंबार ये क्यों सुनना चाहिए? ताकि जाप करें तो इस मान कर करें कि सबसे महत्वपूर्ण है। कहा तो अश्वमेध यज्ञ और कहा हमारी टुच्ची बातें, अगर बुरा मत मानिएगा तो। जिनको बोलने के लिए हम हरे कृष्ण मंत्र छोड़ करके कुछ और करने लगते हैं, स्पेशली माला उठा, उठाए हुए हैं तब। बारंबार सुनना, हम इसके प्रभाव को समझ नहीं रहे। इसके अपराध, इस अपराध के प्रभाव को समझ नहीं रहे। ये तो इसलिए बड़े आराम से धड़ल्ले से कर रहा है अपराध। हरे कृष्ण हरे कृष्ण ए क्या कर रहे हरे कृष्ण? हाँ ठीक है हरे कृष्ण। आप बताइए फिर नटवर प्रभु, किसी महान ऑफिसर से मिलने जा रहे हैं, क्या कभी आप कल्पना करेंगे कि इस तरह से हम उससे बात करें? सर एक मिनट रुकिएगा, मैं जरा पत्नी से बात कर लूँ। हाँ अरे हाँ हाँ कैलाश हाँ ठीक है हाँ तो हाँ वो काम कर लेना। वो तुरंत ऑफिसर रंज हो जाएगा। We have to chant with respect. Anyhow, तो इस प्रकार से नहीं करना चाहिए। या प्रभुपाद जी बता रहे हैं कि जैसे एक बार बंगाल में आ, कौन सा चूहों से भी महामारी होती, कौन सा प्लेग फैल गया था, तो एक बाबा जी ने सामूहिक महासंकीर्तन का और संकीर्तन का आंदोलन करवाया खूब विशाल स्तर पे, तो प्लेग समाप्त हो गया। तो वहाँ भगवान के नाम को इस प्रकार से एक भौतिक महामारी की समन शमन करने के उपयोग में लाया गया। तो ये एक नाम के प्रति अपराध है। नाम का उच्चारण केवल भगवान को प्रसन्न करने के लिए होना चाहिए। और प्रसन्न भगवान को क्यों करना चाहिए? ताकि हम उनके चरणों में शुद्ध प्रेम की प्राप्ति कर सकें। ये निरपराधिक है। बाकी जो कुछ कर रहा है वो कर, कर सकता है, लेकिन वह अपराध से युक्त है। कुछ कहना चाहते थे? यस प्रभु।
प्रभु जी कई बार हम जप कर रहे होते हैं, हमें पता है कि जप के बीच में बोलना नहीं है, पर कई बार सिचुएशन ऐसी क्रिएट हो जाती है तो और वैष्णव और बड़े वैष्णव भी होते हैं।
हाँ, यस। देखिए, कोई भक्त है और आपसे कोई महत्वपूर्ण बात पूछ रहा है तो आप एक सेकंड रुक करके उत्तर दे सकते हैं और अपने को ऐसी जगह रखिए जहाँ आप पब्लिक में ना हो। मैं तो ये देखा हूँ, पब्लिक में बैठ के करने में कठिनाई बस यही होती है कि बहुत से लोग आपको यही पूछ सकते हैं, प्रभु जी आप पुणे से हैं?
<laughs> मैं उसको, मैं तो ऐसा हो चुका है, ये बड़ी दिक्कत है पब्लिक में। और किसी का, और प्राय कुछ में ऐसे लोग होते हैं जिनका कोई मूड नहीं, आपने नहीं पूछा, एक और भक्त तो उनका मुँह मन नहीं लग रहा होता जप में, उन्हें कुछ चैट करना होता है, चटोरी माता जी <laughs> चटोरी chat plus O R I, चटोरी लोग होते हैं, वो बात आने लगे, उनका मन नहीं लग रहा तो आपको लग रहा इसका भी लग रहा मन नहीं करता, चलो हम लोग कुछ कृष्ण कथा करते किरबुड़ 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 किरबुड़। माताओं में ये प्रवृत्ति बहुत ज्यादा देखी जाती है, प्रायणा <laughs> देखा जाता है। तो जो लोग गंभीरता से इस माता जी और प्रभु जी की प्रवृत्ति से बाहर आना चाहते हैं, इस ज्ञान से बाहर आना चाहते हैं, एटलीस्ट जप में व्यक्ति को स्मरण करना चाहिए। ये, ये मैं मजाक में नहीं बोल रहा हूँ, स्मरण करना चाहिए कि मैं न माता जी हूँ ना प्रभु जी हूँ, ये तो एक कवरिंग मेरे ऊपर डाल दी गई है, मुझे इससे मुक्त होना है, भगवान का भजन करने बैठा हूँ। This is my exclusive time for Krishna. तो ऐसे इसी, इसीलिए अगर मान लीजिए आपकी सेवा छह बजे से है, तब आप ये नहीं कह सकते कि मैं माला घुमा रहा हूं। फिर आपका, आपका जो जप है, आपका मतलब किसी भी व्यक्ति का जप पहले पूरा हो जाना चाहिए, ये दायित्व तो स्वयं भी लेना चाहिए। ये नहीं कि अब सेवा शुरू हो गई तो माला घुमा रहा है। कुछ लोग तो सेवा से बचने के लिए ही माला घुमाते हैं, फिर डांट पड़ेगी। तो प्रबंधन को भी देखना चाहिए। अगर आप मैनेजर हैं तो पहले कर लीजिए। देखिए आप लोग, मैं अपना उदाहरण इस मामले में देना चाहता हूँ, मैं बहुत विशेष व्यक्ति नहीं हूँ, लेकिन क्या करता हूँ ये बता रहा हूँ। जैसे गो पूजा फेस्टिवल होता है ना, साढ़े छह शुरू होता है, तो उस दिन मैं कुछ नहीं करता, ना मंगल आरती जाता हूँ ना कुछ। सबसे पहले दो ढाई बजे उठ करके माला पूरा कर लेता हूँ, फिर पूरे फेस्टिवल के लिए आप फ्री है। अब ये नहीं है कि फेस्टिवल चालू हो गया, भगवान आ गए, मैं, मैं माला घुमा रहा, माला घुमा रहा हूं, ये फिर ठीक नहीं है। ठीक है,
प्रभु जी जैसे कई बार मैनेजमेंट मंदिर ही कहता है कि मंदिर में बैठ के जप करो, कई बार कई बार हुआ है उस केस में कई भक्त।
हाँ वो ठीक है, लेकिन उस केस में भी अगर आपको कोई मान लीजिए बुला रहा है, मान लीजिए कोई आपसे बात कर रहा है, तो उनको बोल सकते हैं प्रभु जी क्या हम लोग उसके बारे में बाद में बात कर सकते हैं क्या? तो वो अपराध नहीं बोला जाएगा ना, क्या हम इसके बारे में बाद में बात कर सकते हैं? इतना बोल करके खत्म। कुछ पूछना चाहते हैं? यस, हाँ। अरे अभी पहले ये वाले सारे प्रश्न आपके आज ही उत्तर किए जाएँगे, रख लीजिए प्रश्न। मैं खाली पहले आठवें नाम अपराध के बारे में बात कर रहा हूं। You want to ask something on that? Yes please. नाम उच्चारण के बराबर कोई सेवा नहीं है, वह वह राजा है। कोई राजा जैसे वो वही भिखारी के समान है राजा, बस। तो अपराध हो जाएगा कि नहीं? चक्रवर्ती सम्राट की तरह बोला गया ना हरिनाम संकीर्तन को। हाँ बोलिए।
प्रभु जी जैसे आपने एग्जाम्पल दिया प्लेग वाला, तो कोई भक्त बीमार हो तो हम उनके लिए माला करते हैं तो
हम्म, मुझे लग रहा था ये प्रश्न आएगा। देखिए कोई भक्त बीमार है तो उसका भजन दिक्कत हो रहा है कि नहीं, तो आप क्यों चाहते हैं कि वह स्वस्थ हो जाए ताकि वो भजन में उसका अच्छा हो जाए? तो ये तो अच्छी बात है ना। उसके भजन में जो बाधा आ रही है वह नष्ट हो जाए, वह स्वस्थ होकर के भजन में आगे बढ़े, इस प्रार्थना को करते हुए हरिनाम कर रहे, तो यह तो गलत नहीं है।
तो कई भक्त ऐसे भी बोलते हैं कि हमारा मटेरियल सब सेटलमेंट हो जाए, हम अच्छे से भक्ति कर पाए, इसलिए हमारे लिए प्रार्थना कीजिए, तो करनी चाहिए।
आप मटीरियल सेटलमेंट हो जाए उसके लिए प्रार्थना करना चाहिए, वो नहीं, वो छोड़ दिया करिए। वो करने वाले कृष्ण हैं, हम उनके माँ माई बाप नहीं है, है कि नहीं?
अब नौकरी, किसी की नौकरी लग जाए उसके लिए प्रार्थना करेगा व्यक्ति बोला, मैं एग्ज़ाम देने जा रहा हूँ, मेरे लिए प्रार्थना करो। मैंने कहा, मैं नहीं करूँगा। अब कोई कहे कि भाई हमारी शादी नहीं हो रही उसके लिए आप प्रार्थना कीजिए। तो मैंने कहा, हम यही सब काम करने बैठे हैं। हरे कृष्णा, हरे उसको उसको वो <laughs> पत्नी मिल जाए, हरे कृष्णा, अरे साधु लोग इसलिए बैठे हुए हैं क्या? अब समाज का कार्य में भगवान को नहीं लगाना चाहिए, समाज को भगवान की सेवा में लगाना चाहिए, यही तो प्रभुपाद समझा रहे हैं। डजंट मेक सेंस ठीक है। नवा अपराध है ऐसे लोगों को पवित्र नाम की दिव्य प्रकृति के विषय में उपदेश देना जो भगवान के पवित्र नाम का जप नहीं करना चाहते। यदि ऐसा उपदेश अनिच्छुक श्रोतागण को दिया जाता है तो इस कार्य को पवित्र नाम के चरणों पर अपराध माना जाता है। यह बड़ा इंटरेस्टिंग है। यह अपराध उच्चारण के बारे में नहीं है। हरे कृष्णा बोल रहे हैं तो आप ये अपराध नहीं कर रहे हैं। Are you hearing it? प्रचार करते समय ध्यान देना है कि अगर कोई व्यक्ति नाम उच्चारण करने का इच्छुक है तो उसको नाम की महिमा ना बताया जाए। अब आप देखिए, इस समय हो सकता है मैं अपराध कर रहा हूँ। अब ये यूट्यूब पे भी लाइव हो रहा है और नाम की महिमा बड़ी बड़ी बताई जा रही है और अन्यथा भी बताई जाती है, तो क्या ये अपराध है? नहीं, <laughs> तो ये अपराध नहीं है। समझ पा रहे हैं मेरी बात? समझ में नहीं आ रही बात? बस जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, कोई व्यक्ति मैं बता आप लोगों को रहा हूँ तो आप तो उच्चारण कर रहे हैं। अब सुनने वाला तो, तो ओपनली बात है, सुनने वाला तो अच्छा शास्त्र भी लिख ही दिया गया है तो उसको पढ़ने वाले बहुत सारे होंगे, ना स्वीकार करे तो उसमें हमारी गलती थोड़ी ना है। उन लोगों को प्रीचिंग नहीं कर रहा हूँ मैं, वो सुन रहे हैं, वो सुन सकते हैं और बहुत से लोग सुन करके भक्ति करने भी लग जाते हैं, तो वो रिस्क लिया जा सकता है। लेकिन उन लोगों को नहीं बोल रहा हूँ मैं, भाई यूट्यूब पे कौन सुन रहा है, हो सकता है सुन करके हरि नाम करने लग जाए तो उसको लाभकारी होगा, और बहुत होगा तो कोई कहेगा आई डोंट लाइक इट या कोई खराब कमेंट देगा तो उसको हाइड फ्रॉम चैनल कर सकते हैं, सिंपल, कभी दोबारा बोल ही नहीं पाएगा। आ, कुछ क्लियर हो रहा है? और वैसे दूसरा बात बोली जाती है, हरे कृष्णा कीर्तन खूब जोर से किया जा रहा है तो लोग जिन लोगों की श्रद्धा नहीं भी वो सुन लेंगे, बस खत्म, उनको लाभ होगा, मान लो बोले नहीं। डज that make sense? एक अच्छा दूसरी बात एक और है, इसका बहुत अच्छा अर्थ है कि हम मान ले दीक्षा गुरु हैं, मैं अप्रमाणिक लोगों के बारे में बात कर रहा हूँ, ऐसे व्यक्ति को हरिनाम की दीक्षा देना जो इच्छुक नहीं है लेकिन धन देगा, तो यह भी नाम के प्रति अपराध है। ओके, धन देगा इसलिए दीक्षा दे रहे हैं, लेकिन वो जप नहीं करेगा और उसे पूछेंगे भी नहीं, ट्रेनिंग भी नहीं दी जा रही है कि क्या वो जप करेगा या नहीं करेगा, तो यह भी नाम अपराध है।
मतलब अपनी प्रतिष्ठा के लिए व्यक्ति इस प्रकार से लोग कह रहा है कि हमने बहुत से लोगों को दीक्षा दिया है, लेकिन नाम उच्चारण कर, कराने में, करने में, सिद्धांत बताने में कोई प्रयास नहीं है। इसीलिए देखिए उसको में कठिन होता है दीक्षा लेना। साल, दो साल, तीन साल प्राय प्रतीक्षा कराई जाती है, जब करता है व्यक्ति, देख लेता है, काउंसलर के अंडर में रहेगा, तब जा करके उसको दीक्षा दिलवाते हैं। फाइन? हमें तो हमसे कोई बोलता है, हम तो क्या, हमसे क्या, हम तो सीधे बोल देते हैं, भाई हमसे सेंटी पने की उम्मीद मत कीजिएगा, सेंटिमेंटल हम बिल्कुल नहीं है। क्योंकि मैंने देखा है कि किस प्रकार से एक दो लोगों को तो हम स्मरण रख रहे हैं कि वो जप करना बिल्कुल बंद कर दिए हैं। तो अब तो मैं बहुत सतर्क रहता हूँ कि किसको रिकमेंड कर रहा हूँ, क्योंकि प्रतिष्ठा के लिए मैं किसी को रिकमेंड नहीं करना चाहता और अपने को बचाना है। <laughs> Is it not? तो नाम अपराध नहीं करना है। Unless a person is serious. मैं बार बार भक्तों बोलता हूँ, आप करोगे सोलह माला रोज, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि बहुत बार संघर्ष करना पड़ता है, specially after initiative you can not say मेरी गर्दन में कुछ प्रॉब्लम है तो मैं सोलह माला नहीं करूंगा, या पसली टूट गई है, या whatever, you have to chant sixteen rounds, unless obviously आप बेहोश हो गए हो, एक अलग बात। और इसलिए कठिनाई होती है कि प्राय लोगों की श्रद्धा हरिनाम के ऊपर नहीं होती है। वो मजाक मजाक में दीक्षा ले लेते हैं। एक भक्त बोल लेते हैं औरों की भी हो रही तो मेरी भी हो जानी चाहिए। हमने कहा ये क्या लॉजिक है, कोई गुलदस्ता है क्या ये? जब ये संकल्प ले लीजिए कि सोलह माला तो मैं करूंगा ही, ये करनी ही है, ये सबसे इंपॉर्टेंट कार्य है मेरा, अब चाहे कुछ भी हो जाए जीवन में, तब ऐसे व्यक्ति को दीक्षा लेनी चाहिए। एटलीस्ट इतना तो कम से कम भावना होनी चाहिए ना। बहुत लोगों को हम डिसअपियर होते हुए देखे। और मैं कोई और बताऊं, कई बार लोग परम पूज्य राधा गोविंद महाराज के बारे में लोग बोलते हैं महाराज बीमार है तो हम ले लें, तो महाराज तो चलो ठीक है बीमार है, और आप स्वस्थ रहोगे? स्वस्थ क्या मर जाते हैं ऐसे लोग, भक्ति में ही छोड़ देते हैं। तो ये कोई लॉजिक नहीं है कि गुरु जी बीमार है तो हम दीक्षा ले लें, तुम हो गए क्या योग्य होने दीक्षा लेने के लिए? तो ऐसे लोगों को भी रिकमेंड नहीं करना चाहिए जो धन देने के लिए या किसी और भावना से भावना से या शिष्य बढ़ाने के लिए, ये सब नहीं करना चाहिए, ये सब अपराध है। जो काउंसलर है उसको भी अपराध लगेगा। मान लो गुरुजी नहीं जानते हैं, मोस्टली गुरुजी नहीं जानते हैं उस व्यक्ति को, तो व्यक्ति कहे कि हमारे कुछ चेले बढ़ेंगे या गुरुजी के चेले बढ़ाएंगे इत्यादि, और इसलिए केवल लोगों को दीक्षा दिलवा रहा है, तो वह भी अपराध है। क्या उनमें श्रद्धा है? क्या वो नाम जप करना चाहते हैं? आपको याद है परम पूज्य राधारमण महाराज बोलते हैं, राधारमण महाराज बोलते हैं, और जप करेंगे वो लोग, ऐसा कुछ पूछते हैं ना, जप भजन करना चाहते हैं, आप चेक किए हैं, पूछते हैं कि नहीं? Very good, this very nice. हमारे पास क्या अधिकार है महाराज को बोलने का, लेकिन सिद्धांत बोल रहा हूं इस बात में। ये नहीं है कि बस चेले बढ़ाने के लिए करवा दिया आपने, वो अपराध आप भी लेंगे। परम पूज्य राधानाथ महाराज को गौरांग प्रभु बोले महाराज दीक्षा देने में क्या दिक्कत है, नाम ही तो चेंज करना होता है।
तो महाराज कहे नहीं, I am praying for each one of them to Krishna that they should be accepted. और फिर महाराज बोले भी कि 50% karma I will take and 50% counsellor will take, तो लिस्ट आधी हो गई। क्या सोचते हैं ना, गुरु महाराज को कर्म लेना होगा, मुझे तो ना लेना है। <laughs> नहीं, 50% द काउंसलर लेना पड़ेगा। जो काउंसलर जो रिकमेंड कर रहा है उसको 50% कर्म लेना होगा। अब अपने को लेनी पड़ेगी तो सोचेगा ना छह बार। मेक सेंस? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समझने का प्रयास कीजिएगा। आप लोग दीक्षा तो नहीं दे रहे हैं, लोगों को नाम के बारे में बताइए, भक्ति करने की प्रेरणा दीजिए, लेकिन जो सुनना ही नहीं चाहता उसके पीछे लगने की जरूरत नहीं है, उसको नाम की महिमा बताने की कोई जरूरत नहीं। दसवां अपराध है पवित्र नाम की दिव्य प्रकृति। हाँ, एक बात और रह गई, आप ये बोल सकते हो इसे करने से आपका मन शांत होगा, ये, ये बोल सकते हैं, तो ये वो उसको अनुभव भी होगा और वो करेगा भी। लेकिन आप कहो कि एक ही नाम से सारे अनंत जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं, ये है वो है, तो बहुत से लोग विरोध करने लग जाते हैं। ठीक है, दसवां अपराध है पवित्र नाम की दिव्य प्रकृति के विषय में सुनने के बाद भी भगवान के पवित्र नाम के प्रति अरुचि प्रदर्शित करना। हाँ, अहम और मम की भावना पड़े रहना, बस यही मेरे बच्चे हैं, मेरा परिवार है, मेरा ये है, उसी पे पड़ा रहना और भगवान के नाम के प्रति कोई उत्साह नहीं दिखाना उच्चारण करने में, यह सब भी अपराध है। तो नवा अपराध किसके प्रति हुआ? उपदेशक का। और दसवां अपराध किसके प्रति हुआ, किसका हुआ? उपदिष्ट का, जिसने उपदेश प्राप्त करने के बाद भी कोई रुचि नहीं दिखाता। रुचि का मतलब देखिए ये नहीं अर्थ है कि आप भजन कर रहे हैं रुचि नहीं हो रही है, उत्साह तो है जब करने का, लेकिन अब कोई उसका कोई इसको इंटरेस्ट नहीं है, तो यह भी एक अपराध है। भगवान के पवित्र नाम के जप से जो प्रभाव अनुभव किया जाता है, करोड़ों जन्मों के पाप नष्ट हुए हैं, ये आपको समझ में नहीं आएगा, मेरे को भी समझ में नहीं आएगा। <laughs> ये आप मेजर नहीं कर सकते। तो क्या प्रभाव है जो अनुभव होगा वो ध्यान से सुनिए, इसलिए इसको हाईलाइट किया जा रहा है। वह है झूठे अहंकार की धारणा से जापक की मुक्ति। तो ये बड़ा स्पष्ट है, नम्र कैसे होंगे? भगवान के नाम की कृपा से। निरपराधिक रूप से नाम उच्चारण कर रहे हैं तो भावना कि मैं ये शरीर हूं, अहम और मम की भावना की समाप्ति होगी। झूठा अहंकार अपने को विश्व का भोक्ता समझने तथा यह सोचने के कारण प्रकट होता है कि विश्व की सारी वस्तु उसी के उपयोग के लिए ही है। ये सोचते आए हैं जीवन से कि नहीं, शुरुआत से जो भी वस्तु में सब अराउंड मेरे किसके हैं, किसके भोग के लिए हैं, मी एंड माइन, मेरी है और ये मेरे भोग के लिए है। सारा भौतिकतावादी जगत मैं तथा मेरा के झूठे अहंकार के वशीभूत है, किंतु ऐसी भ्रांत धारणा से मुक्त होना ही पवित्र नाम के जप का असली प्रभाव होता है। ना यह प्रभाव है कि हमें प्रतिष्ठा प्राप्त हो, न ये प्रभाव होता है कि असली प्रभाव ये नहीं है कि हमें प्रतिष्ठा प्राप्त हो या और कुछ प्राप्त हो। असली प्रभाव क्या है? हमें आत्म साक्षात्कार प्राप्त हो, हम अविद्या से निवृत्त होकर के अपने स्वरूप में स्थित हो सके। ये स्वरूप प्रकाशक मंत्र है और स्वरूप प्रकाशन करना इसका असली प्रभाव है। पाप तो नष्ट कर ही देता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन अगर वाकई गंभीरता से नाम जप कर रहा है तो आसक्तियाँ कटती हुई दिखेंगी। समझ पा रहे हैं? जितना भावना ये रहेगी कि मैं शरीर हूँ, उतनी अधिक आसक्तियाँ हैं तो नाम उच्चारण के गंभीर प्रभाव को देखेंगे कि आप इस शरीर की आसक्तियों से कम होने लग जाएँगे, कम होती हुई दिखेंगी और बढ़ती हुई दिख रही है तो आप विचार कर लीजिएगा कि निश्चित रूप से अपराध हो रहा है, इसलिए बढ़ रही है। समय तो आज प्रश्नोत्तर के लिए नहीं रह गया है। हम भक्तों ने जो प्रश्न किए हैं उसको मैं देख लूँगा, या और किसी भक्त को कोई प्रश्न है तो मैं ले लूँगा। बस पाँच मिनट, उसके बाद फिर रुक जाएँगे। क्या है? ओके, भगवान के नाम को काल्पनिक मानना, एक प्रश्न ये है कि चाहता है तभी तो ही is inclined toward पाप, how we understand this? हाँ, ये मुझे समझ में आ रहा था कि बात समझ में नहीं आई। देखिए, पूर्व के संस्कार के कारण उसकी एक आदत के अनुसार प्रवृत्ति हो जाती है, क्योंकि उसको स्मरण है टेस्ट का, उस प्रकार के पाप कार्यों करने का, लेकिन नाम के प्रभाव से उसमें अरुचि हो गई है। उसको भोगते हुए भी वह उसको अच्छा नहीं मान रहा है। अब इसको कैसे एक्सप्लेन किया जाए? It's very difficult to explain, but हर अब जो साधक है उसको समझ रहे हैं। मान लो वैसे एग्जाम्पल मैंने दिया, किसी के शराब पीने की इच्छा है, तब शराब पी रहा है लेकिन उसको अच्छा नहीं मान रहा है, हे मान करके पी रहा है। ये बड़ा कॉन्ट्रास्टिंग बात है। अगर रुचि नहीं होती तो वो पी क्यों रहा है? वो अभ्यासवश, अभ्यासवश पी रहा है। अभ्यास बहुत बड़ी बात होती है। आप देखने रहे, बार बार गीता में बोलता हूं, हम लोग प्रथम स्कंद कि प्रथम अध्याय है, मुख से बार बार स्कंद निकल रहा है, क्योंकि अब सवा साल से स्कंद स्कंद ही चिल्ला रहे हैं, स्कंद स्कंद स्कंद। तो ये चीज है। जब लड़ना बंद कर देते हैं इंद्रियों से, क्योंकि लड़ लड़ के थक जाते हैं और अपराध करते रहते हैं, तो क्या यह भी अपराध है? लड़ाई बंद नहीं करनी है, इंद्रियों और मन से लड़ाई बंद नहीं करनी है। उनकी तरफ से तो बंद हो पहले, जब वो बंद नहीं कर रहे हैं तो आप क्यों बंद कर रहे हैं? भगवान स्वयं नहीं बोले जही शत्रु महाबाहो काम रूप दुरासदम। जही का मतलब क्या होता है? मार दो। क्षत्रियों में चार, डिप्लोमेसी में चार चीज होती है, साम दाम दंड और भेद। तो कह रहे हैं बहुत खराब शत्रु है, तो ना तो ये साम से मानने वाला है, शांति से मानने वाला है, ना ये भेद से मानने वाला है, साम दाम साम दाम, दाम से मानने वाला नहीं, साम से मानने वाला नहीं, भेद से मानना नहीं, इसे दंड ही देना पड़ेगा, मारना ही पड़ेगा। भाई यहाँ नहीं देख रहे हैं आप कि, आप ये देखो ना कि मूलतः तो आत्मा मन और इंद्रियों के पर ही है, तो अगर जीतना संभव होता ही नहीं तो भगवान बोलते ही क्यों? तो जब उधर से फायरिंग नहीं रुक रही है माया की तरफ से, तो आप फायरिंग क्यों रोक दे रहे हैं? हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। अगर इंद्रियों पे जरा भी विजय प्राप्त नहीं की होती तो दो घंटे से क्लास में कैसे बैठे हो? पिक्चर नहीं देख रहे होते भी। कुछ लोग की इंद्रियाँ इतनी है ना, उनके, उनको वश में की हुई है कि वो टीवी ही देख रहे हैं, पिक्चर देख रहे हैं, कथा में आने का समय नहीं है। तो कुछ भी विजय नहीं प्राप्त करी, विजय प्राप्त करिए। कैसे प्राप्त करिए? प्रयास करके। भारत सरकार भी तो उग्रवादियों से कितना युद्ध कर रही है, ऐसा तो नहीं उग्रवादी कह रहे हैं सर अब आपने इतना स्ट्रगल किया, चलिए ठीक है हम सरेंडर बोल दे रहे हैं। नहीं सरेंडर बोल रहे हैं तो इसका मतलब ये था ना कि भारत की सरकार अब पीछे हट जाएगी, वो मारती ही रहेगी, वो दंड कर देती रहेंगी। तो ऐसा नहीं है कि इंद्रियों का संयम कम हो, मतलब छोड़ देना चाहिए। ये अनर्थ निवृत्ति में होता है ऐसा। अरे अच्छा तो होता कि मैं अपने आप को इंद्रियों की मैं इंद्रिय भोग में पूरी तरह डुबो देता, लेकिन फिर मन घूम जाएगा, नहीं नहीं ऐसा तो नहीं करना चाहिए, मानव जीवन का उद्देश्य तो ये सब में नहीं है, है कि नहीं? तो ये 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 पेंडुलम चलता है अनर्थ निवृत्ति में। एक तरफ लगेगा अरे बस अब पूरी, अभी तो हम जवान हैं, पूरा भोग में प्रवृत्त हो जाए। नहीं नहीं ऐसा नहीं, नहीं भगवान का भजन करना चाहिए, बुढ़ापे में कैसे भजन करेंगे? सारे साधक इस प्रकार की इच्छाओं से गुजरते हैं। हाँ ठीक है, तो इसके लिए कोई घबराने की जरूरत नहीं है, निष्ठा के स्तर पे आएँगे, श्रीमद् भागवतम सहायता करेगी, उससे हम मुक्त हो जाएँगे। हाँ, एक भक्त कह रहे हैं कि मन कुछ नहीं कर पाएगा अगर हम उस पर कार्य ना करें। जी हाँ, ये बात सत्य है कि मन कुछ नहीं कर पाएगा अगर हम कुछ ना करें, लेकिन कठिनाई ये है कि बार बार सोचते रहेंगे तो हम मन के अनुसार कार्य करेंगे। तो प्रयास करना चाहिए, मन को भगवान की तरफ लगाना चाहिए। सरेंडर कर देते हैं, आई I mean mean, हाँ तो सरेंडर नहीं करिए, और मान लो सरेंडर कर दिया तो फिर युद्ध कीजिए। देखिए बारंबार देखना चाहिए कि इंद्रियों को शरणागत होकर के हमें सुख मिला कितना। कोई भी इंद्रिय तृप्ति आप दो घंटा भी नहीं कर सकते, anything, eating mating sleeping defending. और अगर मान लो सो भी जाएँ, जब बीमार पड़ते हैं तो सब लोग क्या मंत्र बोलते हैं आपको? Take rest. If enough of it, I don't want to take more rest, है कि नहीं? कितना सोएगा आदमी, और बाकी सब चीजों पर घटित हो जाएगा। ठीक है, और कुछ क्या है? कोई भोग में लगा हुआ और साथ में हरिनाम ले रहा है तो क्या वह भी अपराध? हाँ ठीक है, अपराध है, इसमें इसका अर्थ यह नहीं है कि हरिनाम ना करे, वो हरिनाम ही उसको भोग की प्रवृत्ति से मुक्त कर देगा। अब क्या कुछ भी भोग की प्रवृत्ति मुक्त से मुक्त नहीं हुआ, ऐसा तो ना कह सकते हैं आप, कम हुआ ही है। कभी कभी कोई डिफ़िकल्ट सिचुएशन में होता है, उसका हम नाम बोलने या सुनने के लिए बोलते हैं ताकि वो ठीक हो जाए तो क्या वह भी आठ नाम अपराध में? इसकी व्याख्या मैंने भी कर दी है कि अगर वह भजन करने के लिए बोल रहे हैं, अब दयावशी बोल रहे हैं तो ठीक है, लेकिन नाम को भगवान की सेवा में लगाना, भगवान की, भगवान को प्रसन्न करने के लिए होना चाहिए। नाम को भौतिक चीजों की प्राप्ति में लगाएँगे तो फिर प्रेम प्राप्ति में बाधा आएगी। हाँ, रूप कविराज कमिटेड ऑफेंस, यस, रूप कविराज, मैं रूप नारायण बोल गया था, गलत हो गया। रूप कर, कविराज ने कृष्ण प्रिय ठाकुरानी के प्रति अपराध किया था, रूप कविराज नाम था। कभी कभी जप करते समय सीनियर डिवोटी आ जाते हैं तो प्रणाम करना पड़ता है, क्या ये अपराध? नहीं नहीं, ये अपराध नहीं है, ये करना अच्छी बात है, ठीक है। ये अपराध होगा कि आप ऐसे बस ठूंठ की तरह बैल के <laughs> मतलब हम लोग एकदम ऐसे खड़े रहे और मान लो संन्यासी आ रहे हैं या सीनियर भक्त आ रहे हैं, प्रणाम नहीं करना, ये गलत बात है, ऐसा नहीं करना चाहिए। वैष्णवों की है महिमा तो ऐसे प्रणाम कर लेना चाहिए। देखिए गंभीर भक्त तो आपको वैसे ही डिस्टर्ब नहीं करेंगे, आप प्रणाम करेंगे, वो प्रणाम करके बस अपना सब जप करने लग जाएँगे। वो जो पुणे से हैं कि नहीं पूछने वाले डिवोटी हैं, उनसे बचने की जरूरत होती है, समझ रहे कि नहीं? ठीक है, आज बहुत गर्मी हो रही है, <laughs> ऐसी कोई बात है जो कुछ करेंगे, ठीक है। मैं तो अब इसलिए प्रयास करता हूं कि अकेले जब करूं, साथ में रहने से कोई भी रहेगा तो या तो मैं कुछ बोल दूंगा, वो कुछ बोल देगा, वो कठिनाई रहती, ठीक है। मैं तो नया वर्ड कॉइन किया, शाओलिन जपा, <laughs> एकदम फोकस, एकदम बिना हिले धर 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 जाप कीजिए। बिल्कुल कुछ भक्त लोग कर रहे हैं, हमको बहुत अच्छा लगता है, हमको प्रेरणा मिल रही है। मैं बस उसके बारे में कुछ बाद में बोलूंगा, कुछ प्रश्न आप लेता हूँ। एकादशी में ज्यादा टाइम जप करते हैं, उस समय कोई इमरजेंसी कॉल रिसीव करना पड़ा, अपराध होगा? नहीं, वो नहीं है। देखिए हम सोलह माला के बारे में बात कर रहे हैं, एक्स्ट्रा जप कर रहे हैं तो उसमें तो आप, आप ऐसा नहीं कह सकते पूरे दिन में आप जप कर रहे हैं, कभी कॉल आ जाएगा, कोई बात आ जाएगी, तो उसको तो आप नहीं अवॉइड कर सकते हो। यदि नाम जब किसी की बीमारी से रिकवरी के लिए किया जाता है तो क्या अपराध होता है? डिपेंड कि वो क्या करता है। बीमारी से रिकवर होने के बाद वो मुर्गा खाएगा तो फिर तो अपराधी है, लेकिन बीमारी से रिकवर होने के बाद वो भजन करेगा तो अपराध नहीं है। अगर कोई भौतिक इच्छा की पूर्ति के लिए नाम चैंटिंग कर रहा है तो क्या वो नाम अपर, नाम के प्रति अपराध कर रहा है? क्या उत्तर है बताइए? हाँ हाँ, यस, हाँ, यहां लिखा है। निरपराधिक जप में क्या है? यही आठवां अपराध है ना इस प्रकार से। लेकिन नाम उसको पूरा करेगा। नाम उच्चारण कर रहा है और भौतिक भोग के लिए कर रहा है तो वो अपराध है नाम के प्रति। ये अभी क्या पढ़े आप? समाज की सेवा में नहीं लगाना चाहिए नाम को। नाम का उच्चारण भगवान, क्या आपने पढ़ा? नाम का प्रभाव, असली प्रभाव क्या है? भौतिक भावनाओं से दूर होना।
लेकिन अगर है तो क्या करेगा? आप समझिए मेरी बात, अगर इच्छा है तो क्या करेंगे? वो करेगा तब भी हरे कृष्ण मंत्र करेगा, क्योंकि नाम के द्वारा ही वह भोग की भावना से दूर हो जाएगा। डज दैट मेक सेंस? मैं आपको बता रहा हूं बड़ा स्पष्ट। जैसे मैं आईआईटी की तैयारी कर रहा था तो मैं एक माला जप करता था और भगवान को प्रार्थना करता था कि बड़ा प्रभुपाद के ग्रंथ से पढ़ कर कि, कि भगवान यद्यपि ये बात ठीक नहीं है कि आपसे भौतिक मांगना चाहिए, लेकिन कृ-, मेरी इच्छा जा नहीं रही है, कृपया उसको पूर्ण कर दीजिए, मैं उसके बाद अच्छे से भक्ति करूंगा। अब दूसरा वाला क्लॉज तो मैंने किया नहीं, <laughs> भक्ति जो कर रहे सो कर रहे हैं, लेकिन भगवान ने पूर्ण कर दी। प्रभुपाद जी के ये देखिए, फ्रॉम प्योर डिवोशनल पर्सपेक्टिव, अगर भौतिक इच्छा से भी भगवान का भजन कर रहा है तो ये कोई शुद्ध भक्ति नहीं है। कि आपने पढ़ा क्या ही बताइए, आठवें अपराध में क्या लिखा है? भगवान के नाम को किसी समाज सेवा के लिए उपयोग नहीं करना चाहिए। समाज में आप नहीं आ गए, लेकिन इसका अर्थ यह नहीं है कि अगर नाम अपराधी है तो नाम बंद कर दे, यह शिक्षा नहीं दे रहा शास्त्र। नाम अपराधी होने के बाद भी नाम का ही शरण लेना चाहिए, नाम उच्चारण करना चाहिए। There are some people who cannot give up these desires. लेकिन अभी प्रश्न आएगा, ध्रुव महाराज की तो भौतिक इच्छा थी, लेकिन किसके अनुगत्य में कर रहे हैं? हाँ, और देखिए क्या प्रभाव हुआ उसका। आप आगे जाकर अब पूरा वीडियो देखते रहिएगा, भागवत में बड़े अजीब सी बड़े कठोर वचन बोले गए हैं कि भगवान की भजन करने वाला व्यक्ति अगर भौतिक लाभ प्राप्त करने के लिए कर रहा है तो बहुत बड़ा मूर्ख है। लेकिन किस दृष्टि से? शुद्ध भक्ति की दृष्टि से। ऐसे तो बहुत अच्छे बात है कि किसी भी इच्छा से भगवान के पास आए, लेकिन शुद्ध अगर वाकई अपना कल्याण चाहता है तो भगवान से भजन करके भगवान को ही मांगेगा, भक्ति ही मांगेगा। Hopefully I am able to balance things. क्या हमारा कोई हॉस्पिटल में है और उसका मा-, माला बराबर नहीं हो पाई तो क्या ये भी हमसे अपराध हो गया? हमारा कोई हॉस्पिटल में है, हमसे बराबर माला नहीं हो पाई। देखिए हॉस्पिटल में है तो माला क्यों नहीं हो पाई? हॉस्पिटल में होने के बाद भी माला की जा सकती है। If you really want to do something then the test is that you will do that thing. Make sense? पांचवें को फिर थोड़ा बताइए। देखिए पांचवा और क्लियर होगा जब हम जीव गोस्वामी जी की टीका क्लियर पढ़ेंगे संस्कृत के साथ, तो और समझ में आ जाएगा। कल्पना अर्थवाद उसकी व्याख्या मैं आगे करूंगा। हम अगर वृंदावन में आए तो आह, ये तो कुछ अलग प्रश्न है। कोई न्यू डिवोटी है, आई मीन उनकी कॉन्शियसनेस लो है, तो क्या उनके प्रसाद बनाने की सेवा में, ये अलग प्रश्न है, अभी हम नाम के बारे में बात कर रहे हैं। ओके, तो हम आज प्रश्न नहीं कर पाएंगे। आज भी आप लोग भगवान की कृपा से बच गए।
नाम की कृपा से, ठीक है। एक प्रार्थना ज़रूर याद रखिए, दश अपराधे ना हृदय ना पाशे, कृपा करी महाप्रभु माजी नाम रसे। रोज आप मंगल आरती में जाकर के गौर निताई जी से ये प्रार्थना करें कि हे भगवान, ये दस अपराध मेरे हृदय को ना जकड़े और मैं आपके नाम के रस में डूबता रहूँ, आनंद में एकदम रसगुल्ला बन जाए। Okay, we want question answer today. Okay, so everyone can leave and this devotee can stay and I'll ask question. <laughs> नहीं यार, बहुत लेट हो गया है भक्तों को, तो हम लोग कल सुबह चर्चा कर ले प्रश्नोत्तर की, नहीं वो ठीक नहीं रहेगा, शाम को ही करेंगे। एंड then again Jiva Goswami ji की टीका हम कंटिन्यू करेंगे and like that. Srila Prabhupada की जय, श्रीमद् भागवतम की जय, हरिनाम प्रभु की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।